हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। Hello, my name is Nisha Nain और हम पढ़ रहे हैं, अ, पूरे साल के Current Affairs. तो अभी हम जनवरी के पे आए हुए हैं, तो एक पार्ट हम कर चुके हैं, अभी हम दूसरा पार्ट करेंगे इसका। तो दूसरे पार्ट का पहला टॉपिक है basic structure of the constitution. तो अभी हम पढ़ रहे हैं Indian Polity के और IR और भाई हमारे जो Governance है उसके, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट सब्जेक्ट के करेंगे, जैसे कि हिस्ट्री है, अच्छा फिर उसके बाद इकोनॉमी के, ऐसे इकट्ठे करेंगे हम लोग, इकोलॉजी के, ठीक है, सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी वगैरह के सारे। तो बेसिक स्ट्रक्चर को लेकर के न्यूज़ के अंदर था जनवरी के अंदर, जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट है ना, उन्होंने क्रिटिसाइज कर दिया। क्या क्रिटिसाइज कर दिया? जो हमारी सुप्रीम कोर्ट ने बेसिक स्ट्रक्चर का हवाला देते हुए जो एक अमेंडमेंट लाया जा रहा था गवर्नमेंट के द्वारा, पार्लियामेंट के द्वारा, कौन सा, जो national judicial appointment commission act, इसको रिजेक्ट किया गया था, वॉइड एंड नल डिक्लेयर किया गया था, इसको रोक दिया गया था, क्योंकि इन्होंने बोला था कि बेसिक स्ट्रक्चर है हमारी कि जुडिशियल रिव्यू, दूसरा हमारा बेसिक स्ट्रक्चर है क्या कि भाई जो जुडिशरी है वो इंडिपेंडेंट है और आप क्या कर रहे हो उसके अंदर एग्जीक्यूटिव को भी लेकर के आ रहे हो, ठीक है, दखल अंदाजी करवा रहे हो, तो ये चीज़ गलत है। तो इसी वजह से उसको वहीं पर रोक दिया गया था। लेकिन हमारे वाइस प्रेसिडेंट ने कहा कि ये ठीक नहीं है, तो वाइस प्रेसिडेंट ने उसको क्रिटिसाइज किया सुप्रीम कोर्ट के, अ, जो सुप्रीम कोर्ट ने जो भी फैसला लिया था उसको। अच्छा, अब जो हमारा बेसिक स्ट्रक्चर है उसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं क्या होता है। जैसे घर होता है, घर का एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है, जैसे जो नींव होती है, नींव, नींव तो जरूरी है ना, नींव के हिसाब से ही घर बनेगा ना आगे। अच्छा, ऊपर से पिलर जो खड़े होते हैं, पिलर भी जरूरी है। तो ये क्या हमारा बेसिक स्ट्रक्चर है। अगर इसको चेंज कर दिया जाए तो घर तो भाई रुकेगा ही नहीं, घर तो सारा ही बिगड़ जाएगा। तो इसी वजह से जो है ना, क्या कह रहे हैं, जो बेसिक स्ट्रक्चर है, मतलब कि जो हमारी बेसिक चीजें हैं जिसके ऊपर हमारा पूरा कॉन्स्टिट्यूशन खड़ा है, अगर उसको आप चेंज कर दोगे तो पूरे कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ही चेंज हो जाएगा। तो ये बात बोली गई थी। तो हमारा जो केशवानंद भारती केस आया था स्टेट ऑफ केरला का, उसके अंदर तेरह जजेस की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी उन्नीस सौ तिहत्तर के अंदर। तो उसमें बोला गया था कि पार्लियामेंट चाहे पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर दे, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज नहीं कर सकते। कुछ बेसिक चीजें हैं कॉन्स्टिट्यूशन को, उसको चेंज नहीं कर सकती है, ठीक है। तो historic ruling came to, to be known as the basic structure doctrine, तो इसको हम बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन कहते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद देखो, अ, जो है ये कैसे कैसे उभर के आई, ये एक तरह से क्या कहा जाता है, इसको चेक एंड बैलेंस कहा जाता है, जो कि क्या करता है, system of the check and balance है ये एक तरह से, ठीक है। ये देखता है कि कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से ये, अ, जो एक्ट है ये सही है या नहीं है, वैलिड है या नहीं है, ठीक है, ये चीज़ें देखता है। अच्छा, तो ये क्या करता है, ये एक डैमेज और डिस्ट्रॉय अगर कोई लॉ कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक फीचर्स को, तो उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो है डिक्लेयर कर दिया जाएगा। जैसे कि एक एस आर बोम्मई केस आया था उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर, बीजेपी की गवर्नमेंट थी उस टाइम पर, उन्होंने बाबरी मस्जिद को डिमोलिश कर दिया, तो उसकी वजह से जो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने क्या कर दिया, उनको डिसमिस कर दिया, ठीक है, उस आ, सरकार को डिसमिस कर दिया। तो उसका जो है ना मामला गया सुप्रीम कोर्ट के पास, सुप्रीम कोर्ट ने कहा बिल्कुल सही किया भाई तूने, ठीक है। फिर उसके बाद बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर होता आता क्या क्या है, सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान तो सर्वोप्रिय है, Republican democratic form of the government. अच्छा, फिर उसके बाद secular character of the constitution. अब सेकुलर क्या होता है, सेकुलर जो होता है भाई भारत का खुद का कोई स्पेशल एक रिलीजन नहीं है, ठीक है, तो secular character of the constitution. अच्छा, इसको हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे जब हम इंडियन Indian Polity पढ़ेंगे, मैं बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगी इनको, चिंता ना करो, बढ़िया एकदम बढ़िया वाले स्टोरी पढ़ेंगे इसको लेकर के, बढ़िया एकदम इसको लेकर के हम लोग कंसेप्ट सारे अच्छे से एग्जाम्पल को एग्जाम्पल ले लेकर के पढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा, separation of the power between the legislature, the executive and the judiciary, तो इनके बीच में जो पावर सेपरेट की जाती है ये भी इसका एक बेसिक स्ट्रक्चर है, ठीक है, उसका पार्ट है। और एक federal character of the constitution, federal मतलब एक यूनियन है, एक संघ है। हमारा भारत बहुत छोटे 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 बहुत सारे राज्य और यूनियन टेरिटरी का क्या है, एक पूरा ग्रुप है। ग्रुप का क्या होता है, एक पूरा एक तो सेंटर है जिनका ग्रुप है, एक स्टेट है, तो सेंटर को भी पावर है और स्टेट के पास भी पावर है। जब इमरजेंसी आती है तो स्टेट की सारी पावर छीन करके किसको दे दी जाती है, सेंटर को दे दी जाती है। तो हमारे भारत के अंदर सेंटर क्या है, बहुत मजबूत है, ज़्यादा स्ट्रांग है मुकाबले किसके, स्टेट के, ठीक है। अब बेसिक स्ट्रक्चर जो है ना, थ्योरी अप्लाई की गई थी 1975 के अंदर, किसमें, Indira Gandhi versus the Raj Narayan case के अंदर। तो राज नारायण जो थे इंदिरा गांधी जी के राइवल थे, जिन्होंने आ, उनको चैलेंज किया था। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इंदिरा गांधी के खिलाफ जो है फैसला सुनाया था और उनको कन्विक्ट किया था कि आप जो है ना इलेक्ट्रल माल प्रैक्टिसेस का यूज कर रहे हो लोकसभा इलेक्शन के अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद कैसे कैसे इवोल्यूशन हुआ था, ये भी एक बहुत बड़ी कहानी है, हम इसको भी बहुत डिटेल में जब हम पूरी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे, ठीक है। वैसे तो नॉर्मल नॉर्मल मैं बता देती हूँ, उन्नीस सौ इक्यावन के अंदर Shankari Prasad versus the Union of India case आया था। इसके अंदर बोला गया था कि फंडामेंटल राइट को भी चेंज कर सकती है पार्लियामेंट अंडर आर्टिकल 368 का यूज करके, ठीक है। फिर आर्टिकल 1965 आया जिसमें Sajjan Singh versus the state of Rajasthan है, जिसके अंदर बोला गया कि पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी है, ठीक है, पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी है और इसके पास पावर है कि वो किसी भी पार्ट को अमेंड कर सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, अ, अ, के, ठीक है। उसके बाद Golaknath versus the state of Punjab, उसके अंदर जो है कहा गया कि फंडामेंटल को राइट्स को चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। फिर twenty fourth constitutional amendment act आया 1971 के अंदर, जिसमें आर्टिकल 368 और 13 के अंदर चेंज कर दिया गया और पूरी पावर किसको दे दी गई, पार्लियामेंट को दे दी गई, इंदिरा गांधी जी ने किया था। उसके बाद जो है केशवानंद भारती केस आया इसी की वजह से। फिर उसमें बोला गया कि आप फंडामेंटल राइट को चेंज नहीं कर सकते हो, आप जो है, क्योंकि ये हमारे किसके अंदर आते हैं, ये हमारे आते हैं बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद thirty ninth constitutional amendment act आया, जिसके अंदर बोला गया कि उन्होंने क्या किया, उसके अंदर क्या किया, फंडामेंटल राइट को भी जो है चेंज कर सकते हैं, पूरी पावर जो है दे दी गई किसको, स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. उन्होंने कहा कि ठीक है भाई हम फंडामेंटल राइट को चेंज करेंगे, लेकिन ठीक है हम लोग बेसिक स्ट्रक्चर द कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज नहीं करेंगे। फिर forty second constitutional amendment act आया, जिसके अंदर क्या किया गया, क्वेश्चन जो है बोला गया कि कोर्ट भी क्वेश्चन नहीं उठा सकता है अगर फंडामेंटल राइट, सॉरी अगर पार्लियामेंट ने कुछ भी फैसला ले लिया है, उसने अगर कोई अमेंडमेंट एक्ट कर दिया है तो उसमें कोर्ट भी कुछ नहीं कह सकता है। तो सारी पावर किसको दे दी गई, पार्लियामेंट को दे दी गई, अनलिमिटेड पावर दे दी गई। और भाई उसके बाद Minerva Mills versus Union of India आया, ये जो मॉडिफिकेशन हुआ था इसको क्या कर दिया गया, रिजेक्ट कर दिया गया कोर्ट के द्वारा, ठीक है। फिर उसके बाद आर्ग्यूमेंट्स आए बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट भी कुछ लोगों ने बोला, उसके लिए भी किस कुछ लोगों ने बोला, तो अगेंस्ट किस किस ने बोला, not mention in the constitution. उन्होंने कहा कि भी किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पर भी मेंशन नहीं है। दूसरा एंटी डेमोक्रेटिक है, तो आप अनइलेक्टेड जजेस को इतनी पावर दे रहे हो कि वो इलेक्टेड लोगों के द्वारा जो कानून बनाए गए हैं उनको क्या कर रहा है, उसको खत्म कर रहा है, ठीक है, ये गलत है, ये एंटी डेमोक्रेटिक और काउंटर मेजिटोरी, मतलब आप जो है बहुसंख्यकवादी को भी खत्म कर रहे हो, ठीक है। फिर judicial approach over the legislature, उन्होंने कहा कि ऐसे तो भाई गलत हो जाएगा, तो जुडिशरी ज्यादा ऊपर चले जाएगी लेजिस्लेचर के भी, ठीक है, प्रधानता हो जाएगी उनकी। फिर इनके फेवर में बोला गया कि maintaining the sanctity of the constitution, कह रहे इससे क्या है कि जो हमारे बेसिक स्ट्रक्चर क्या करते हैं, संविधान की पवित्रता को बनाए रखने की कोशिश करती है, ठीक है। फिर check on the majoritarian impulses, कह रहे कि जो बहुसंख्यकवाद है ना, इसका मतलब ये नहीं है कि मन मर्जी का काम करेंगे, ये तो कल को उठा करके पता नहीं क्या नई चीज ले आएंगे, तो इसी वजह से उनके ऊपर लिमिट भी लगानी जरूरी है। तो वो क्या करता है हमारा जुडिशियल रिव्यू और हमारा जो बेसिक स्ट्रक्चर की वजह से क्या होता है, इनके ऊपर थोड़ी लिमिट लग जाती है, तो फालतू में यूज नहीं करेंगे ये। तो यही कंक्लूजन निकल के आता है कि केशवानंद भारती मामला, इंदिरा गांधी मामला और मिनर्वा माइल्स केस से पता चलता है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ये निष्कर्ष निकलता है कि संविधान में संशोधन की शक्ति, की संसद की शक्ति सीमित है, लिमिट है, अनलिमिटेड नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हमारी मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंस। अब ये क्या होती है, जैसे कि किसी ने रेप कर दिया, ठीक है, किसी बंदे ने रेप कर दिया बारह साल से कम के बच्चे का, तो उनके लिए क्या किया गया, एक मिनिमम सेंटेंस डाली गई है कि कम से कम दस साल की तो सजा इनको मिलेगी मिलेगी, इससे कम नहीं मिलेगी, इससे ज्यादा मिल सकती है, पंद्रह की दे दो, ग्यारह की दे दो, बारह की दे दो, चौदह की दे दो, चाहे आप इसको डेथ पेनल्टी दे दो, लेकिन आप दस से कम नहीं दे सकते। इसको कहते हैं मिनिमम मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग, ठीक है। तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा जो चलाया गया, जो उनके लेड किया गया जो बेंच है, उसने डिसाइड किया है, एक पिटिशन डाली थी इसके खिलाफ, ठीक है। किसके खिलाफ? कि 12 साल से कम के जो बच्चों की अगर रेप होता है तो उनके लिए जो मिनिमम मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग है ना, उनको चैलेंज करने के लिए उनका ये सही नहीं है। कुछ बंदे थे जिन्होंने ये बोला कि ये चीज़ गलत है, क्या पता जिसने आ, आ, ये काम किया हो, जिसने ऐसा कन्विक्शन किया हो, जिसने भी मतलब ये ऑफेंस किया है, क्या पता वो इकलौता बेटा हो अपने घर का, इकलौता हो और कोई है ही नहीं काम करने वाला, तो बेचारा कौन काम करेगा इनके घर में आकर के, ठीक है। अच्छा कमाने वाला यही है, अच्छा हो सकता है इसके पहली बार में पहला ही ऑफेंस हो, इसका क्राइम हो, पहले इसने कभी किया ना हो, फिर ऐसे ये चीज़ें थोड़े हम कुछ कर सकते हैं भाई, चाहे पहला हो चाहे आखिरी हो, जो क्राइम है तो क्राइम ही है, एक बार कर दिया तो बार बार करेगा, एक बार छोड़ दिया तो दोबारा करेगा, ठीक है। तो gang rape of rape of a minor below the age of the twelve, तो उसके लिए चैलेंज किया गया था मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंस को। तो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया है कि हम इसको क्या करेंगे, इसके ऊपर विचार करेंगे, ठीक है। अब एक केस आया था 2016 के अंदर, Mohammad Hashim versus the state of UP and others, उसके अंदर मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग का कंसेप्ट लेकर के आए थे। जितने भी जितने भी जो ऑफेंस है किसके अंदर आते हैं, पोस्को के अंडर आते हैं, सबके लिए मिनिमम मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग जो है वो डाल दी गई थी, ठीक, मतलब सबके ऊपर। अब आर्ग्यूमेंट आए इसको लेकर के भी और इसके खिलाफ भी। अब जिन्होंने इसके लिए बोला कि मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग जरूरी है, तो उन्होंने कहा बिल्कुल सही काम है, इससे क्या होगा, जस्टिस जो है ज्यादा बढ़िया से हो सकता है, ठीक है, मनमानी की गुंजाइश नहीं रहेगी। दूसरा, it act as the deterrent for the serious और the harsh offences by the ensuring about the predator doesn't go unpunished. कह रहे इससे ये, ये पता ये होगा कि जो सीरियस केसेस होते हैं, हराश ऑफेंसेस होते हैं, उसमें लोग है ना ऐसे नहीं जा सकेंगे, ठीक है, जिन्होंने अपराधी होंगे उनको दंड जरूर मिलेगा, बिना दंड के नहीं जाएँगे। अब अगेंस्ट, इसके खिलाफ क्या बोला गया, उन्होंने कहा ओवर क्राउडिंग है भाई जेल के अंदर, जेल के अंदर भीड़ भाड़ बढ़ जाएगी इससे। दूसरा कह रहे हैं कि भाई अनफेयर होता है, क्योंकि जो कन्विक्शन होता है, जो कन्वेंट, जो दोष दोष की कमी करने वाले परिस्थितियाँ भी ऐसी होती है जिसने पहली बार अपराधी बना हो, परिवार में एकमात्र कमाने वाला हो, उसको अनदेखा कर दिया जाता है भाई, जिसने क्राइम कर दिया तो क्राइम कर दिया। कई बार झूठे केस भी हो जाते हैं, लेकिन उसको भी चेक करना जरूरी है, ऐसे उठा करके तो नहीं डाल दे सकते ना उनको आ, जो है सजा, ऐसे ही थोड़े मिल जाएगी। नेक्स्ट हमारा कास्ट सेंसस। अब ये टॉपिक जो था काफी न्यूज के अंदर था, क्योंकि बिहार के अंदर कास्ट सेंसस हो रहे थे और उसको उसके खिलाफ कुछ लोगों ने ना चैलेंज कर दिया, पिटिशन दाखिल कर दी। उन्होंने कहा ये सही नहीं हो रहा है, कास्ट बेस पे सेंसस नहीं होने चाहिए, ये गलत हो रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको रिजेक्ट कर दिया, कह रहे कि ऐसा नहीं है, ये तो शुरू से होते आ रहे हैं, उन्नीस सौ इक्यावन से होते आ रहे हैं, बताओ तब नहीं बोले, एस सी एस टी को भी तो इंक्लूड किया गया है, तब नहीं बोला कोई भी, ओबीसी को लेकर के कर रहे हैं तो अब क्यों बोल रहे हो भाई, अब क्यों उछल रहे हो, ठीक है। तो caste census means the inclusion of the caste wise tabulation. तो ये कह रहे हैं भी कास्ट सेंसस क्या होता है कि कास्ट के बेस पर जनगणना होती है लोगों की, ठीक है। अच्छा, अब demand for the caste census, क्या डिमांड उठ रखी थी भाई इसको लेकर के? भारत के अंदर 1951 से ऐसा होता आ रहा है, ठीक है। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को तो डाला गया है पहले से ही, क्योंकि इनको रिजर्वेशन मिला हुआ है, ठीक है। तो रिजर्वेशन मिला हुआ है तो इनकी तो जनगणना करनी पड़ेगी ना, कितने हैं कितने नहीं है ये तो पता होना पड़ेगा। अगर नहीं पता होगा तो कैसे चलेगा, है ना। तो however it did not include the information about the population of the lower and the intermediate caste known as the other backward classes OBC. लेकिन ओबीसी को नहीं डाला गया था। लेकिन ये बोल रहे हैं ओबीसी की पॉपुलेशन जो है 52% है पूरे भारत की पॉपुलेशन में से, तो इसका तो जरूरी है भाई, इसकी Information पता करनी जरूरी है। तो इसी वजह से सेपरेट सेंसस जो है ना इसका, अ, इसके बारे में इसकी मांग आई थी, तो अब इसके बारे में डाटा इकट्ठा किया जा रहा है। तो ये पूरी की पूरी वो दे रखी है कि कब कब कैसे कैसे हुआ, कितनी कितनी कास्ट सामने आई, कौन सी कौन से कमीशन ने क्या क्या बोला। काका कालेलकर जो है हमारी कमीशन आई थी 1953 के अंदर, उसने बोला कि 2399 बैकवर्ड क्लासेस हैं, ठीक है। तो इसकी जो रिपोर्ट उसने कहा कि आप जो है ये रिप-, अ, सेंसस लेकर के आओ बैकवर्ड क्लासेस के लिए भी, लेकिन इसको क्या कर दिया गया, इसको रिजेक्ट कर दिया गया। फिर मंडल कमीशन आया उन्नीस सौ, अ, उनासी के अंदर, उन्होंने कहा कि 52% जो है ना इंडिया पॉपुलेशन वो कौन है, ओबीसी है, और उनको 27% रिजर्वेशन मिलना चाहिए गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर। फिर रोहिणी कमीशन आया 2017 के अंदर, उन्होंने रिकमेंड किया कि 27% रिजर्वेशन दो आप ओबीसी को, ठीक है, चार कैटेगरी के अंदर उसको डिवाइड करके, ठीक है। तो ये सब हुआ। तो उन्नीस सौ अठारह सौ बहत्तर के अंदर जो है कुछ कास्ट के अंदर क्लासीफाई किया गया था, जैसे ब्राह्मण है, क्षत्रिय है, राजपूत और अदर कास्ट है, ठीक है। लेकिन 1901 के अंदर 1642 कास्ट निकल के आई, 1931 के अंदर चार हजार एक सौ सत्रह सैंतालीस कास्ट आई, 1941 के अंदर हुआ नहीं क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू आ गया था। 2011 के अंदर बोला गया कि 46 लाख कास्ट हैं, सब कास्ट हैं, सरनेम है, गोत्र हैं, ये सब चीजें हैं, ठीक है, लेकिन एक्यूरेट नहीं है कुछ भी। अब इसके फेवर में कुछ लोगों ने बोला, कहा कि सही हो रहा है। उन्होंने कहा कि इससे क्या होगा कि आपके डेमोग्राफिक चेंजेस का रिकॉर्ड, रिकॉर्ड हो जाएगा, मतलब कौन सी कास्ट में कितना चेंज हो रहा है, कितने लोग जो हैं, अ, जनसंख्या कौन सी कास्ट में ज़्यादा बढ़ रही है, ठीक है, कहाँ पर गरीबी ज़्यादा है। दूसरा, restructuring the affirmative action programmes, जो भी उनके लिए सकारात्मक कार्रवाई कार्यक्रमों का पुनर्गठन किया जाएगा, इफेक्टिव डिलीवरी होगी वेलफेयर प्रोग्राम्स। अब एक बात बताओ, एक कास्ट है, आपको पता है एक घर है उसमें 9 मेंबर्स हैं, तो आपको पहले से पता है 9 मेंबर्स है, तो आप 9 मेंबर्स के हिसाब से क्या दोगे, सामान दोगे, खाने का सामान दोगे। एक जगह आपको पता ही नहीं इसमें कितने लोग रह रहे हैं, आपको बस बताया गया कि 4 लोग रहते थे, आपको पता ही नहीं है। अब 4 लोग कब रह रहे थे, 70 साल पहले रह रहे थे, अब कितने पता ही नहीं है, और आप 4 लोगों को खाना दे जाओ तो यहाँ पर रह रहे हो 16 लोग, तो फिर क्या होगा। तो इसी वजह से जो है क्या कह रहे हैं, effective delivery, delivery of the welfare programmes के लिए हमें इसकी जरूरत है। अच्छा, bringing the objectivity to the reservation, reservation में निष्पक्षता आएगी इससे।
अब इसके अगेंस्ट क्या, क्या बोला जा रहा है कि against the vision of the casteless society. कुछ लोग कह रहे हैं हम लोग ये सोच रहे थे कि कास्टलेस सोसाइटी बनाएँगे भारत को, भारत के अंदर कास्ट को बिल्कुल खत्म कर देंगे। भाई ये होने नहीं वाला है। ये क्या है, ख्याली पुलाव है जो पकते रहते हैं और होने नहीं वाला है ये, ठीक है। तो फिर उसके बाद क्या कह रहे हैं, social and the political repercussions. तो इससे क्या होगा, सामाजिक और राजनीतिक नतीजे निकल के आएँगे। सॉलिडिफाइड द कास्ट आइडेंटिटीज, तो जातिगत पहचान को मजबूत करना। भाई जब बच्चों को, छोटे-छोटे बच्चों को भी पता है कि हम जाट हैं, हम बनिए हैं, हम एससी से एसटी से ये है वो है, मतलब भाई छोटे-छोटे बच्चों को पता है। तो सॉलिडिफाई किया जाएगा कास्ट आइडेंटिटीज को, तो लोगों के अंदर धारणाएँ कह रहे हैं कि ज्यादा बढ़ जाएगी। Demand for the more reservation, और रिजर्वेशन की डिमांड बढ़ेगी इससे। चैलेंजेस क्या आ रहे हैं, पहला एम्बिग्यूटी ओवर द कास्ट, कह रहे जातियों को लेकर के अस्पष्टता। दूसरा लैक ऑफ डाटा, डाटा की कमी है। तीसरा अनट्रेन्ड ह्यूमन रिसोर्सेज, अप्रशिक्षित, अ, मानव संसाधन है, मतलब जो डाटा इकट्ठा करने वाले वो ट्रेंड नहीं है, ठीक है, ठीक है। तो अब इस पे इसको लेकर के सेंटर क्या कह रहा है, सेंटर कह रहा है भाई फायदा होगा इससे हमें, क्या फायदा होगा, एडमिनिस्ट्रेटिव डिफिकल्टी और जो, अ, जो भी प्रोसेस है वो बोझिल नहीं रहेगी, ठीक है। अव्यवहारिक, कह रहे कि जो सुप्रीम कोर्ट में दायर एक हलफनामे में केंद्र सरकार ने कहा कि प्रशासनिक कठिनाइयों और बोझिल प्रक्रिया के कारण जाति जनगणना अव्यवहारिक थी। तो सेंटर तो कह रही है कि गलत किया बिहार वालों ने, ठीक है। It argues that the judiciary can not direct the government to conduct a caste census because it is policy decision not to do so and the judiciary can not interfere the government policies. कह रहे गवर्नमेंट पॉलिसीज के अंदर आपको नहीं आना चाहिए, ठीक है। न्यायपालिका ने कैसे हस्तक्षेप कर दिया, कैसे डायरेक्शन दे दिया कि आप करो भाई जो करना करो, आप कास्ट सेंसस करो, नहीं ये गलत किया, सेंटर कह रहा है गलत किया, ठीक है। तो unlike in the case of the S T and S C, there is no constitutional mandate for the regist-, registrar general and the census commissioner India to provide the census figures to, uh, of the other backward और द बैकवर्ड क्लासेस। कह रहे हैं कि, अ, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर साफ-साफ बोल रखा है कि एसटी और एसटी के लिए ही होगा जो होगा, ठीक है। इसके अलावा जो रजिस्ट्रार जनरल और सेंसस कमिश्नर है वो और कोई भी सेंसस नहीं ले सकते हैं, ये बात बोली गई। तो वे फॉरवर्ड यही है कि हम कास्टलेस सोसाइटी अगर हम बनाना चाहते हैं तो ये सब चीज़ें गलत हो रही हैं, ठीक है। हमें थोड़ा देखना पड़ेगा इनइक्विटीज इन द, uh, सोसाइटी को हम क्या करना चाहते हैं, एड्रेस करना चाहते हैं, ठीक है। नॉन एंटायरली फ्लॉलेस नहीं हो सकता है सारी चीज़ें, तो इससे बहुत सारी प्रॉब्लम इकट्ठी हो सकती है, आगे आ सकती हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट है नेशनल जियोस्पेशल पॉलिसी 2022। तो ये हमारा न्यूज़ के अंदर था क्योंकि, अ, गवर्नमेंट ने इसको क्या कर दिया, नोटिफाई कर दिया था कि भाई आप जो है नेशनल जियोस्पेशल पॉलिसी, जियोस्पेशल मतलब हम क्या करना चाहते हैं, हम डिजिटली प्रिंट जो है निकालेंगे, डिजिटली हम चीज़ें दिखाएँगे कि कहाँ पर कौन सी सिटी है, कौन सी, अ, नदियाँ कहाँ से निकल रही हैं, इंटर, अ, अच्छा हमारा जो, सॉरी, हमारा जो सी है वो कितना डेप्थ है, कितनी डीप है, कहाँ पर ज़्यादा डीप है। तो इससे क्या होगा, इकोनॉमी जो है हमारी ब्लू इकोनॉमी वो भी बूस्ट होगी और भाई जो सिटी हम लोग बनाना चाहते हैं वो भी हम लोग आसानी से उसको देख करके बना सकते हैं। तो पूरा डाटा उसके अंदर होगा, कहाँ पर आयरन ओर है, कहाँ पर क्या चीज़ें, सारी चीज़ें। तो recently the centre notified the national geospatial policy 2022, ये जनवरी के अंदर न्यूज़ था, ठीक है। तो जियोस्पेटल डाटा क्या होता है, डिस्क्रिप्शन होता है ऑफ द इवेंट्स और द occurrence with the location और, और near the surface of the earth. जैसे कहीं पर अर्थक्वेक आ सकता है, कहीं पर जो है, पहले ही बता दिया जाएगा कि यहाँ पर ज़्यादा अर्थक्वेक आते हैं, तो लोग उस हिसाब से घर बनाएंगे, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे जो लोकेशन है वो स्टैटिक है, जैसे कि अर्थक्वेक आते हैं वहाँ पर वेजिटेशन वगैरह है, वहाँ पर फॉरेस्ट एरिया है, वो सारी चीज़ें उसके अंदर डाली जाएंगी। तो उससे क्या होगा, ये बहुत क्रिटिकल रहेगा मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए, डिजास्टर और इमरजेंसी मैनेजमेंट के लिए भी, इन्वायरमेंटल मॉनिटरिंग के लिए भी और लैंड और सिटी प्लानिंग के लिए भी। तो हर चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये हमारी जो पॉलिसी है 2030 के गोल क्या है और 2035 के गोल क्या है। 2023 का गोल हमारा ये है कि हम लोग जितने भी हमारा अर्बन एरिया है, रूरल एरिया है, उसके हम क्या करेंगे, मैपिंग करेंगे, सर्वे करेंगे, टोपोग्राफिकल सर्वे करेंगे और मैपिंग करेंगे। High accuracy digital evaluation model बना करके देंगे, इन्हेंस करेंगे कैपेबिलिटी को, स्किल को, और भाई जिससे कि हमारा जो फ्यूचर है, फ्यूचर की जो डिमांड है वो क्या हो सके, बढ़िया तरीके से जो है पूरी हो सके। 2035 के अंदर हमारा गोल है कि हम हाई रिजोल्यूशन और एक्यूरेसी बैथ बैथमेट्रिक जियोस्पेटल डाटा जो है इनलैंड वाटर का, मतलब नदियों का, झीलों का, ठीक है, जैसे दिल्ली को झीलों का शहर बनाने वाले थे, ठीक है, इसी तरह से क्या है हमारे जो झीलें हैं, हमारे जो ये नदियां हैं, ये हमारा सरफेस सी सरफेस है, उसकी टोपोग्राफी बना करके देंगे, कितना स्वेलो एरिया है, कितना डीप सी है, जिससे हमारा ब्लू इकोनॉमी क्या होगा, सपोर्ट करेगा। तो ये चीज़ें हम करने वाले हैं इसको लेकर के, ठीक है। तो ये हमारी नेशनल पॉलिसी 2022 की जियोस्पेटल की, ठीक। अब इसके बेनिफिट क्या रहेंगे, इससे हमें जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं हम उसको अचीव कर पाएंगे ढंग से, ठीक है। हमारे 17 जो है हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं। दूसरा ब्रिजिंग द डिजिटल डिवाइड्स, तो भाई जो हमारे डिजिटली डिवाइड हो रखे हैं लोग, जो उसको ब्रिज, मतलब उसके बीच में एक ब्रिज का काम करेगा ये। कैपेसिटी डेवलपमेंट होगी, promoting the ease of doing business, इससे हमारा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस भी क्या होगा, आगे बढ़ेगा। नेक्स्ट है high powered committee for the Ladakh. तो लद्दाख के लिए हम हाई पावर्ड कमेटी जो है वो बनाना चाहते हैं, उसको लेकर के न्यूज़ के अंदर था। तो देख लेते हैं जरा न्यूज़ में क्या था। हाई पावर्ड कमेटी क्यों बनाना चाहते हैं, देखो हमारे जब 370 हटी ना, तो लोग जो है ना पहले बेफिक्र थे, ठीक है, जम्मू कश्मीर के लोग जो है बड़े बेफिक्र थे, लेकिन 370 हटने के बाद उनको चिंता हो गई, चिंताजनक स्थितियां उत्पन्न हो गई। उनको लगा कि हमारा जो लैंड है हमारे जो रिसोर्सेज हैं, हमारी जो एम्प्लॉयमेंट है, वो तो भाई बाहर के लोग आकर के आराम से ले जाएंगे। अब मुझे लद्दाख के अंदर यहाँ पर जगह चाहिए तो 370 हटने के बाद हम यहाँ पर जाकर के आराम से ज़मीन ले सकती हूँ, पहले नहीं ले सकती थी, ठीक है, लेकिन अभी भी कुछ हैं रूल्स जो नहीं ले सकते हैं, कुछ हैं इसके अभी भी, ठीक है। तो ये इसीलिए हाई पावर्ड कमेटी जो है लद्दाख में बनाई गई है ताकि लोगों का जो ये फियर है इसको कम किया जा सके, ठीक है। तो recently the ministry of the home affair constitute a high powered committee for the union territory of the Ladakh. तो लद्दाख के लिए एक जो है हाई पावर्ड कमेटी जो है वो बनाई गई है। 2020 के अंदर पीपल मूवमेंट हुआ था फॉर कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड के लिए। उन्होंने कहा था छठी सूची के अंदर हमें डालो, ठीक है, सिक्स शेड्यूल के अंदर डालो हमें लेह को, लद्दाख को, ठीक है। तो they announce that the they would boycott the upcoming district autonomous council election if their demand was not met. उन्होंने कहा अगर हमारी डिमांड पूरी नहीं होगी तो जो आगे आने वाले डिस्ट्रिक्ट ऑटोनॉमस काउंसिल के इलेक्शन हम उसको बायकॉट कर देंगे, ठीक है। अब क्यों जरूरत थी भाई इसकी? अब देखो जो सिविल सोसाइटी ग्रुप है ना लद्दाख का, वो डिमांड कर रहा है कि हमारे लैंड को प्रोटेक्ट करो, आप रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करो, हमारे एम्प्लॉयमेंट को प्रोटेक्ट करो, पिछले तीन साल से बोल रहा है, ठीक है भाई। जरूरी भी है भाई, उनको डर लग रहा है, है ना, क्योंकि उनके पास पहले 370 था तो उनके पास स्पेशल स्टेटस था तो कोई नहीं आ सकता था, लेकिन उसको हटा दिया गया। अब उनको चिंता हो रही है, ठीक है, कि बड़े बड़े बिजनेसमैन आएंगे और उनकी ज़मीन को ले जाएंगे, जो जॉब थी जो लोकल पीपल की, वहां पर आकर के कोई और जॉब करने लग जाएगा। तो ये प्रॉब्लम थी, इसी को लेकर के जो है इसको खत्म करने की कोशिश की गई है। अच्छा, एक और बोला गया कि आप एक काम करो, इसको सिक्स शेड्यूल के अंदर डाल दो। तो क्या कहा भाई, सिक्स शेड्यूल के अंदर हम नहीं डाल सकते हैं क्योंकि हम लोगों ने सिक्स शेड्यूल सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ ईस्ट जो स्टेट है उनके लिए है, ट्राइबल एरिया के लिए है। अरुणाचल प्रदेश के अंदर फुल ट्राइबल एरिया है, लेकिन फिर भी हम लोगों ने उसमें ऐड नहीं किया, तो हम इसको कैसे ऐड कर दें? जब सेंटर कह रही है हम पूरा पैसा इनको दे रहे हैं, इसका डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो आप लोगों को सिक्स शेड्यूल की जरूरत क्या है, क्यों डालें हम आपको सिक्स शेड्यूल के अंदर? तो ये बातें चल रही हैं, तो इसी वजह से एक जो हाई पावर्ड कमेटी जो है उसका गठन कर दिया गया है। अब supreme court on the freedom of speech, next है हमारा कि जो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला फ्रीडम ऑफ स्पीच को लेकर के, काफी बहस छिड़ी हुई थी। तो उन्होंने कहा है कि सिर्फ और सिर्फ स्टेट के खिलाफ नहीं होगी, ठीक है, हमारी जो फंडामेंटल राइट है 19 और 21, जो फ्रीडम और ये हमारी क्या है राइट टू लाइफ, ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ है ना किसके खिलाफ नहीं है, स्टेट के खिलाफ नहीं है, ये इंडिविजुअल के खिलाफ भी है, ठीक है, प्राइवेट मेंबर के खिलाफ भी है, सबके खिलाफ है ये। अगर कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति की फंडामेंटल राइट को हरास कर रहा है, वॉयलेशन कर रहा है, तो उसके खिलाफ भी क्या लिया जाएगा, रिस्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा, ठीक है। तो भाई देखो अब हम क्या करते हैं, हम लोग करते ये हैं कि सब जगह गंदगी फैला रहे हैं, इन्वायरमेंट को ख़राब कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारे पास राइट टू लाइफ है, राइट टू लाइफ के अंदर क्या आता है, आपको साफ सेफ वाटर मिले, ठीक है, आपको बढ़िया जो है सेफ हवा मिले, ठीक है, वो आ, क्या बोलते हैं उसको, हवा, एयर चाहिए, ठीक है, आपको स्थान चाहिए, तो भाई वो चीज़ क्या कर रहे हैं हम, खराब कर रहे हैं। हमारी फैक्ट्रीज क्या कर रही हैं, खराब कर रही हैं, तो प्राइवेट एंटिटीज इनको खराब कर रही है, तो इनके खिलाफ भी क्या होगा, वॉयलेशन के चार्जेस लगेंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं। तो आप स्पीच अगर दे रहे हो तो स्पीच का भी पूरी गारंटी, आपके एक्सप्रेशन का भी पूरी गारंटी है आपके पास, ठीक है। अब जैसे पुट्टस्वामी वर्डिक्ट आया था तो उसके अंदर कोर्ट ने बोला था 2017 के अंदर कि राइट टू प्राइवेसी ना सिर्फ और सिर्फ स्टेट के लिए है बल्कि नॉन स्टेट एक्टर के खिलाफ भी है। अब आपकी प्राइवेसी को खतरा है अगर, ठीक है, आपकी प्राइवेसी का कोई हनन कर रहा है, अब किसी बंदे ने आपकी है ना फोटो वगैरह या कोई इन्फॉर्मेशन उठा करके कहीं और डाल दी, अब जो कंपनियां कंपनियां क्या करती है, आपका सारा डाटा उनके पास चला जाता है, आपके पास ये बार बार कॉल आते हैं, कहाँ से आते हैं, आपके नंबर भी सेफ नहीं है, अरे सौ सौ रुपये में बिक जाते हैं भाई सारे नंबर, पूरा डाटा निकाल के दे दिया जाता है, ठीक है। तो उससे क्या आपकी राइट टू प्राइवेसी ना सिर्फ स्टेट के खिलाफ, भाई गवर्नमेंट थोड़े कुछ कर रही है इसमें, इसमें तो कंपनी कर रही है, तो इनके खिलाफ भी क्या होगा, ये चीज लगेगी, ठीक है। तो state duty to protect the article 21 right, तो कह रहे स्टेट की ड्यूटी है कि उनका आर्टिकल 21 की जो राइट है उसको प्रोटेक्ट करे, ठीक है, चाहे वो पर्सनल लिबर्टी वगैरह को अगर कोई हनन कर रहा है तो ये स्टेट की ड्यूटी है कि उसको रोका जाए, ठीक। अब गवर्नमेंट ने क्या बोला, गवर्नमेंट ने कहा कि भाई प्राइवेट एंटिटीज बड़ा फायदा उठा रही हैं इन चीज का, तो हम चाहते हैं उनके खिलाफ भी कुछ ऑब्लिगेशन लगे, उनके ऊपर भी कुछ जो है ना मानदंड लगे जिसका पालन करें। गवर्नमेंट कह रही है कि ये तो गलत है, राइट टू प्राइवेसी ठीक है भाई, तुम अगेंस्ट मतलब आप इंडिविजुअल के खिलाफ लगाओ, कंपनी के खिलाफ लगाओ, लेकिन स्टेट के खिलाफ क्यों लगा रहे हो भाई, हम लोगों ने क्या कर दिया, हमारी तो गलती नहीं है, ठीक है। अब देखो तो इंटरनेशनल के भी कुछ जो चीज़ें हैं उनको यूटिलाइज किया है सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन ने, जैसे कि जो यूएस है, यूएस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने नोटिफाई किया है कि यूएस लॉ जो है उसमें प्योरली वर्टिकल अप्रोच जो है यूज़ की जाती है टू ए हॉरिजॉन्टल अप्रोच। अब हम देखेंगे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल अप्रोच क्या होता है। वर्टिकल अप्रोच में क्या होता है कि इन्फोर्सेबल होता है किसके अगेंस्ट, सिर्फ और सिर्फ स्टेट के अगेंस्ट, ठीक है, मतलब गवर्नमेंट के खिलाफ है। लेकिन हॉरिजॉन्टल में क्या होगा कि स्टेट भी है और साथ में क्या एक इंडिविजुअल भी है, मतलब सिटीजन भी है, तो दोनों के खिलाफ है ये, ठीक है। जैसे right to free speech against the government censorship, government ने कुछ ऐसा कर दिया जिसके खिलाफ हम लोग बोल रहे हैं तो हमारे पास पूरी राइट है कि हम बोल सकते हैं, अपने विचार रख सकते हैं। अच्छा, अगर कोई प्राइवेट एंटिटीज क्या करे, पोल्यूशन कर रही है, तो उससे राइट टू लाइफ तो जा रही है ना, तो हम उसके खिलाफ भी जाकर के क्या कर सकते हैं, बोल सकते हैं। तो ये हमारी हॉरिजॉन्टल अप्रोच होती है और ये हमारी वर्टिकल अप्रोच होती है।
Next, free speech of the public functionaries. जो पब्लिक फंक्शनरीज है, मतलब कि जो मिनिस्टर्स हैं, उनके लिए फ्री स्पीच के, के बारे में बोला गया है कि इनके, इनको लेकर के कुछ न्यूज़ में था। न्यूज़ में क्या था, रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भाई जो गवर्नमेंट है can not be held responsible, government को हम रिस्पॉन्सिबल नहीं कहेंगे अगर उनका कोई मंत्री कुछ भी गलत स्टेटमेंट देता है, ठीक है, अफेयर ऑफ द स्टेट के बारे में, ठीक है, स्टेट के बारे में, राज्यों के मामलों के संबंध में अगर कोई गलत बयान देता है तो पूरी सरकार को हम क्या नहीं करेंगे, जिम्मेदार नहीं ठहराएँगे, ठीक है। Right to free speech and expression guaranteed है आर्टिकल नाइनटीन वन ए के अंदर, चाहे वो कोई भी बंदा हो, सबको दिया गया है, लेकिन कुछ ग्राउंड्स हैं जो कि आर्टिकल नाइनटीन टू के अंदर दे रखा है, उसके, उसको छोड़ करके और किसी भी चीज़ के बारे में अगर बोल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, बोल सकता है, उसके पास right to, right to speech expression है, ठीक है। अच्छा, केस क्या था, Kushal Kishore versus the state of UP. तो एक मामला आया था 2016 के अंदर, बुल-, बुलंदशहर बलात्कार की घटना से संबंधित था, जिसमें तत्कालीन राज्य मंत्री ने इस घटना को राजनीतिक साजिश बताया और कुछ नहीं। <laughs> ठीक है, तो मिनिस्टर थे, मिनिस्टर ऑफ द स्टेट उस टाइम के, उन्होंने कहा कि ये पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो ए राइट, एक रिट जो थी पिटिशन डाली गई, आ, किसके खिलाफ, सर्वे, आ, जो सर्वाइवर था, जो लड़की थी, जो रेप, जिसके, जिसके साथ रेप हुआ था, before the Supreme Court, Supreme Court के सामने, and the court raised an important question, can restriction be imposed on the public functionaries freedom of speech and expression? क्या इनके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाने चाहिए कि ये जो बड़े-बड़े मिनिस्टर हैं, या फिर इनको क्या कहते हैं, इनको हम कहते हैं पब्लिक फंक्शनरीज, पब्लिक के लिए काम करने वाले, क्या इनके ऊपर प्रतिबंध लगाना चाहिए कि ये ऐसी ऐसी बातें बोल रहे हैं? एक तो बेचारी को पहले ही इतनी दिक्कत है और ऊपर से ये इनके बारे में ऐसी ऐसी बातें बोल रहा है, तो क्या उनके, उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाने चाहिए हमें, ठीक है। फिर सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्वेशन किया, पहला मेजोरिटी का ओपिनियन था, Majority of judges on the constitution bench ruled that the concept of the collective responsibility is a political concept. कह रहे पॉलिटिकल कंसेप्ट है रिस्पॉन्सिबिलिटी, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। कह रहे इसमें पूरी गवर्नमेंट का क्या, गवर्नमेंट ने ऐसा क्या कर दिया, एक मिनिस्टर कुछ बोल रहा है, एक मछली तालाब को गंदा कर रही है, तो इसमें बाकी मछलियों की क्या गलती है, ठीक है। तो यही बात बोली गई। कह रहे हैं कि ये जो है ना, हमारी कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने कहा कि concept of the collective responsibility वो पॉलिटिकल कंसेप्ट है और is responsibility of the council of minister not the individual minister. तो कह रहे हैं ये जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी वो तो पॉलिटिकल मैटर है, ये इससे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये मंत्रिपरिषद की जिम्मेदारी है ना कि व्यक्तिगत मंत्रियों की। तो responsibility for the collective decision making is from the council of minister to the individual minister, not the over other way around. कह रहे हैं कि सामूहिक निर्णय लेने की जिम्मेदारी मंत्रिपरिषद से लेकर के व्यक्तिगत मंत्री तक की होती है, न कि इसके विपरीत, ठीक है।
तो इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, मतलब कि हर एक, हर एक मिनिस्टर की अपनी अपनी एक क्या होती है, खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ठीक है। तो a minister can be make statement in two capacity, दो कैपेसिटी के अंदर वो कुछ भी बयान दे सकता है, एक पर्सनल खुद से और ऑफिशियल मतलब पूरी गवर्नमेंट के बिहाफ पे, ठीक है। If a statement made in the personal capacity is disparaging और द डेरोगेटरी, अगर उसने खुद के निजी हैसियत से दिया गया बयान अपमानजनक है तो इससे, इसके लिए सरकार का कोई जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता है, तो उसको नहीं बोला जाएगा। लेकिन अगर वो ऑफिशियल स्टेटमेंट दी जा रही है और वो ऐसी है, अगर वो अपमानजनक है तो पूरे के पूरे उसको कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी कहा जाएगा। अच्छा, protection of free speech, a five जजेस agreed that the right of freedom speech and expression can not be curtailed by any additional ground. कह रहे हैं कि भाई जब आर्टिकल 19(2 के अंदर कुछ ग्राउंड डाले गए हैं तो उसके खिलाफ और से अलग से हम ग्राउंड नहीं ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो इनके पास भी पूरी राइट टू स्पीच है, इनका मन कर रहा है, इन्होंने बोला है, इन्होंने जो भी बोला है वो इनकी मर्जी है, व्यक्तिगत है इनका, ठीक है। फिर उसके बाद role of the court, court का क्या रोल है इसमें, तो court's role is to protect the fundamental right limited by the lawful restrictions. हम सबको पता है कोर्ट क्या करता है, कोर्ट है ना फंडामेंटल राइट के को, को प्रोटेक्ट करता है। अगर कोई भी इसके खिलाफ बोल रहा है, अगर हमारी फंडामेंटल राइट को वॉयलेट कर रहा है तो उसमें क्या करेगा, कोर्ट प्रोटेक्शन करेगा हमारा, ठीक है। अच्छा, कंक्लूजन यही निकल के आता है कि Supreme Court has clarified the extent of the right of the free speech available to the public functionaries in the context of the remark made by the government ministers. The ruling highlights the need for the parliament to make legislation regarding the hateful public discourse. तो इन्होंने कहा कि अभी जरूरत है कि, अ, जो संसद है उसको कानून बनाना चाहिए कि जैसे अपमानजनक जो बातें बोली जाती है उसको रेगुलेट किया जा सके, ठीक है। नेक्स्ट है tussles between the Tamil Nadu government and the governor. भाई तमिलनाडु गवर्नमेंट और गवर्नर के बीच में लड़ाई हो गई, ठीक है, थोड़ी सी मन, मन, मनमुटाव चल रहा है। अब क्यों चल रहा है, क्या वजह है, क्या चीजें हैं ऐसी जिसकी वजह से चल रहा है, वो देख लेते हैं। तो Tamil Nadu government and the governor had a conflict where the governor made changes to his speech in the assembly. देखो जब गवर्नमेंट है ना सेशन के अंदर आती है, मतलब भाई जब स्टेट लेजिस्लेचर या फिर पार्लियामेंट जब क्या आती है सेशन के अंदर आती है, तो पहले सेशन को कौन आकर के आ, बोलता है। अब पार्लियामेंट के अंदर तो कौन करेगा एड्रेस, वो तो प्रेसिडेंट करेगा, ठीक है। अब प्रेसिडेंट वही बात बोलेगा जो पार्लियामेंट लिख करके देगी, ठीक है। अच्छा, इसी तरह से तमिलनाडु के अंदर जो स्टेट है, जैसे स्टेट लेजिस्लेचर है, उसके अंदर पहली जब स्टेट लेजिस्लेचर बैठता है, ठीक है, सेशन में आता है, तो पहली स्पीच या फिर जब नई गवर्नमेंट आती है तो पहली स्पीच कौन देता है, गवर्नर देता है, एड्रेस करता है, और वही स्पीच देता है जो स्टेट गवर्नमेंट है वो लिख करके देती है, ठीक है। तो इस गवर्नर ने क्या किया, इसने है ना अपने आप ही स्पीच के अंदर चेंज कर दिया। अब स्पीच के अंदर क्या होता है, बस यही चीज बताई जाती है कि स्टेट गवर्नमेंट ने क्या-क्या काम किए हैं, अच्छे-अच्छे काम किए हैं, सारे वो बताती है।
तो लेडिंग टू द रिजोल्यूशन, इसे resolution being pass by the chief minister demanding only the original speech be accorded. तो उसके बाद जो चीफ मिनिस्टर थे वहाँ के सीएम थे, उन्होंने रिजोल्यूशन पास कर दिया और कह दिया कि ओरिजिनल स्पीच ही इनको देनी पड़ेगी, अदरवाइज नहीं होगी, ठीक है। अच्छा, और पढ़ लेते थोड़ा न्यूज के बारे में क्या था। In other controversy the Raj Bhavan Pongal celebration invitation. तो एक अन्य यह विवाद हुआ कि तमिल में छपे राजभवन के पोंगल समारोह के निमंत्रण में उन्हें तमिलनाडु के बजाय तमीन, तमिझंगम के राज्यपाल के रूप में संदर्भित कर दिया। <laughs> तो क्या कहा, एक और प्रॉब्लम होगी फिर गवर्नर। अब देखो गवर्नर ने उनकी स्पीच नहीं बोली तो गवर्नर के खिलाफ फिर सीएम ने क्या कर दिया, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कर दिया भाई वहाँ पर है ना जो पोंगल का इनविटेशन होने वाला था उसमें गवर्नर ऑफ तमीजगम, तमी, तमीजगमम जो है वो डाल दिया, ठीक है, झंगम, तमीझंगम डाल दिया, ना कि तमिलनाडु का गवर्नर बोला गया। तो फिर इसका, इसको भी आग लग गई, पहले इसको लगी फिर इसको लग गई, ठीक है, मतलब एक दूसरे के ऊपर है ना आग के गोले फेंक रहे हैं, बस ये तेल डाल रहे हैं जलती हुई आग में, ठीक है। The invitation had also replace the state government emblem with that of the union government. कह रहे हैं कि जो स्टेट गवर्नमेंट का एम्बलम होता है, निशान होता है, उसको बदल करके क्या कर दिया गया, केंद्र सरकार का कर दिया गया, बीजेपी का कर दिया गया, फिर उसको और आग लग गई, है ना। तो इस तरह से आग लगते लगते बहुत ऊपर तक मुद्दा पहुँच गया। अच्छा, ये तो आप सबको पता ही है, स्पेशल एड्रेस जो है यही देता है, ये मेरे को बताने की जरूरत नहीं है। आर्टिकल 87 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बोल रखा है कि प्रेसिडेंट जो है वो क्या करता है, स्पेशल एड्रेस देता है both the house of the parliament assembly on the commencement of the first session of the each year. हर साल का जो पहला सत्र होता है उसके अंदर पार्लियामेंट के पहले सत्र के अंदर कौन बोलता है आकर के, प्रेसिडेंट बोलता है। तो आर्टिकल 87 के अंदर दे रखा है। अब आर्टिकल 176 के अंदर दे रखा है कि ऐसे ही गवर्नर को भी स्पेशल एड्रेस देना पड़ता है फर्स्ट सेशन के अंदर इन ईच ईयर, हर साल के, और उसको आकर के बोलना पड़ता है स्टेट लेजिस्लेशन के अंदर, ठीक है। तो ये थी बात। चलो, तो ये मुद्दा था, लड़ाई झगड़ा काफी ज्यादा चल बढ़ गया, ठीक है, तो भाई ऐसे ही हो गया। तो ये सेकंड एआरसी रिपोर्ट के अंदर it states that the governor is neither a decorative emblem nor a glorified keeper. कह रहे कि जो राज्यपाल है ना तो वो एक सजावटी प्रतीक है और ना ही मनमान, मनमांडित सिफर है, ठीक है। दूसरा, हिज पावर लिमिटेड है, ठीक है, but he has a important constitutional role, उसके पास एक बहुत महत्वपूर्ण कॉन्स्टिट्यूशनल रोल है प्ले करने के लिए in the governance of the state and the strengthening the federalism. Federalism को मजबूत बनाने के लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। कंक्लूजन यही निकल के आता है कि conflict between the Tamil Nadu government and the governor highlights the delicate balance between the power of the governor as representative of the central government and the power of the state government. भाई वहाँ पर तो लड़ाई झगड़े होते ही हैं, अब यहाँ यहाँ नहीं, ये चीज़ वेस्ट बंगाल में भी चल रहा है, दीदी जी है जहाँ पर, ठीक है। तो जहाँ जहाँ गवर्नमेंट किसी और की है, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट कोई और है, सेंट्रल गवर्नमेंट दूसरी है, तो आपस में इनमें यही रहता है, क्योंकि भाई जो गवर्नर है वो स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा भेजा जाता है। तो both governor and the chief minister as constitutional functionary should respect each other. तो उनको क्या करना चाहिए, एक दूसरे का रिस्पेक्ट करना चाहिए, उनके जो वर्किंग रिलेशनशिप है उसको भी ढंग से रखना चाहिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, Supreme Court uphold the demonetisation. भाई डीमोनेटाइजेशन को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने कहा बिल्कुल सही किया। अब कैसे? Recently the Supreme Court upheld the government decision to demonetise currencies 500, 500 के जो नोट थे और 1000 के जो नोट थे वो 4-1 की मेजोरिटी से निकल गए। अब ये एक ऐसी बंदी थी जिसने कहा कि ये सही नहीं था, ठीक है, बंदी थी भाई, ठीक है, इसने मना कर दिया, कह रहे ना ये सही नहीं किया, ये बिल्कुल गलत है। अब कैसे गलत है जरा देखते हैं इसके कहने का मतलब क्या है। हाँ, तो जजमेंट नोट्स, तो 4-1 की वर्डिक्ट आई है, 4 लोगों ने सहमति जताई है, एक ने, एक ने मना कर दिया। वो कौन थी? जस्टिस बी वी नागरत्ना थी, उन्होंने मना कर दिया, कह रहे कि ना ये गलत है। The RBI act does not envisage initiation of the demonetisation of the bank note by the centre. कह रहे सेंटर के द्वारा नहीं किया जाना चाहिए था, ये आरबीआई का काम था, ठीक है। Section, sub section 2 of the section 26 of the act, uh, contemplates demonetization of the bank notes at the instance of the Central Board of the Reservation, uh, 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 Reserve Bank of India. कह रहे आरबीआई का काम था ये, आरबीआई का जो सेंट्रल बोर्ड है ना वो देखता, ये गलत किया इन्होंने, ठीक है। तो उन्होंने मना कह रही ये गलत हो गया, ये मैं नहीं मानती कि सही किया, इन्होंने बिल्कुल सही कहा है, इन्होंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सही डिसीजन मेकिंग की है। अच्छा, पिछले पार्ट में मैंने तुम लोगों को पढ़ाया था एक डेलीगेशन लेजिस्लेशन के बारे में, ठीक है। डेलीगेटेड जो लेजिस्लेशन है, लॉ है, वो क्या होता है, तो उसमें वही यूज किया गया है, ठीक है। तो sub section 2 of the section 26 of the RBI act, उसमें पावर दी गई है सेंट्रल गवर्नमेंट को under the RBI act can be use for the all series of the bank note. जितने भी बैंक नोट है सबके लिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर सकती है, उसके पास पूरी पावर है उसको चेंज करने की, उसको नया लाने की, सब कुछ, ठीक है। तो इसी वजह से कहा गया कि ये बिल्कुल ठीक था, लीगल था, ठीक है। लीगल टेंडर के द्वारा डिमोनेटाइजेशन किया गया है। डॉक्ट्राइन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी क्या होता है, जब majority decision applies a four pronged test of the proportionality to the constitutionality of the decision. क्योंकि जब, जब है ना क्या होता है, प्रोपोर्शनलिटी मेज, जब मेजोरिटी डिसीजन आता है, बहुमत का जो निर्णय है, निर्णय की संवैधानिकता के लिए अनुपातिक के 4 आयामी परीक्षण को लागू करता है। तो 4 आयाम होते हैं जिसको वो क्या करता है, आ, लागू करता है। तो बिल्कुल सही बात है, तो 4-1 की उससे आया है ये डिसीजन, ठीक है, मेजोरिटी से आया है। तो 4 इंग्रेडिएंट क्या होते हैं टेस्ट के, तो वो टेस्ट रखा गया जिसको उन्होंने पूरा पार किया डिमोनेटाइजेशन ने। कैसे, लेजिटिमेट पर्पस होना चाहिए, भाई सही बात है, वैध उद्देश्य था, वो कह रहे थे कि हम लोग क्या करेंगे, ब्लैक मनी को लेकर के आएँगे, और काफी हद तक मतलब ज्यादा तो नहीं हुआ है लेकिन थोड़ा बहुत तो हुआ है। दूसरा रैशनल कनेक्शन, उद्देश्य के साथ तर्कसंगत संबंध, तो बिल्कुल सही है, अच्छे से पर्पस को बिल्कुल सही से इन्होंने समझाया है। नेसेसिटी, हाँ उस टाइम पे ज़रूरत थी। Whether the action taken in proportional और बैलेंस, बैलेंस के उसमें लिया गया या नहीं लिया गया ये, अ, एक्शन, तो ये सारी चीज़ें जो है ना इसने पास की है, तो पास किए सारे सेटिस्फाई किया है, तभी जा करके इसको क्या किया गया है, इसको जो है लीगल घोषित किया गया है, ठीक है। Reasonable window for the note exchange, the bench ruled that the 52 days window given by the government, तो उन्होंने कहा कि डीमोनेटाइज के बाद एक्सचेंज करने के लिए करेंसी को, नई करेंसी को 52 दिन दिए गए थे, कोई गलत नहीं किया गया है, 52 डेज दिए गए थे, लेकिन दूसरी मैडम है वो बोल रही है कि ये गलत हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है ऑनलाइन गेमिंग ड्राफ्ट रूल्स, तो ऑनलाइन जो गेम है उनके ऊपर कह रहे हैं थोड़ा रेगुलेशन की जरूरत है, क्योंकि कुछ ज़्यादा ही हो रहा है आजकल इनका, ठीक है। तो ministry of the electronics and the information technology, METI जिसको बोलते हैं, has propose draft amendment to the IT intermediary rule 2021 with the regards to the online gaming. तो ऑनलाइन गेमिंग को लेकर के कुछ आईटी इंटरमीडिएटरी जो है उन्होंने, अ, अमेंडमेंट, ड्राफ्ट अमेंडमेंट प्रपोज किया है। किसने? मेटी ने। उन्होंने कहा है कि भाई अब रेगुलेशन जरूरी है इनके ऊपर, ठीक है। अब क्यों जरूरत है भाई इनके ऊपर रूल्स बनाने की? पहला, ब्र-, अ, बर्गेनिंग इंडस्ट्री, कह रहे हैं कि भाई इंडस्ट्री बहुत आगे जा रही है, एक सौ तिरपन बिलियन रिवेन्यू आया है 2024 तक, कह रहे आएगा। इंडियन मोबाइल गेमिंग इंडस्ट्री इतनी हाई जा चुकी है, कह रहे एक सौ तिरपन बिलियन तक का रिवेन्यू आ सकता है किसके अंदर? ऑनलाइन गेमिंग के अंदर, सिर्फ इंडिया के अंदर, ठीक है। दूसरा, बीसीजी की रिपोर्ट थी, सेफ्टी कंसर्न, अब अराउंड 40 से लेकर के 45% of the gamers in the India are women, वो महिलाएँ हैं और उनका सारा डाटा जो है वो यूज किया जा सकता है। Therefore it was important to keep the game, gaming infrastructure safe. तो कह रहे इकोसिस्टम जो है ना गेम का, वो हमें सेफ करना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है। तीसरा, बूस्ट स्टार्टअप, जो हमारे स्टार्टअप है उसको बूस्ट करना चाहते हैं। Online gaming is a very important piece of the startup ecosystem, a part of the goal of the 1 trillion dollar economy. तो हमारा एक गोल है कि हम भारत की इकोनॉमी को 1 ट्रिलियन बनाना चाहते हैं, ठीक है, 1 ट्रिलियन पे लेकर के जाएँगे। तो उसके लिए क्या चाहिए? ऑनलाइन गेमिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि यही आगे ले जा सकता है। आज के युवा जिसको देखो फ़ोन पे गेमिंग चलता रहता है उनका, गेम खेलते रहते हैं, युवा हैं, बूढ़े हैं, बुजुर्ग हैं, जवान हैं, सब खेल रहे हैं। तो की प्रपोजल ऑफ, जिसको देखो वही गेमर बन करके, अ, यूट्यूब के ऊपर जो है ना लाइव स्ट्रीमिंग कर रहा होता है, है ना। तो देखो क्या है की proposal of the draft rule. तो पहला है सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी, पहला क्या है सब नियामक निकाय है, ठीक है। दूसरा क्या है प्रोहिबिट बैटिंग, बैटिंग सट्टेबाजी पर रोक लग सकता है इससे, ठीक है। सट्टेबाजी आजकल तो वही सीधा सीधा कर रहे हैं, है ना, सीधा सीधा लीगली कर रहे हैं भाई। अब आप लोगों ने देखा होगा तीन पत्ती का खेल आता है, रम्मी आता है, उसकी तो पूरी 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 एडवर्टाइजमेंट भी देते हैं, ठीक है। अच्छा, प्रोटेक्ट यूजर्स, अच्छा प्ले इलेवन आता है, वो भी रम्मी है एक तरह से, ठीक है, वो भी क्या है, बैटिंग ही है एक तरह से। तो उपयोगकर्ताओं की सुरक्षा करना चाहते हैं, ट्रांसपेरेंसी लाना चाहते हैं, ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म लाना चाहते हैं, शिकायत निवारण तंत्र जिसको बोलते हैं, नो बॉट सर्टिफिकेट, कोई बॉट प्रमाण पत्र नहीं है ये, ठीक है। चलो next, online gaming sector in the India. Bharat के अंदर online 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 gaming sector के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। Industry, Indian mobile gaming, Chinese mobile gaming और यूएस मोबाइल गेमिंग। तो भारत के अंदर रिवेन्यू 2025 तक करें 5 बिलियन हो जाना है। चाइना के अंदर कुछ नहीं है, यूएस के अंदर कुछ नहीं है, ठीक है। अच्छा, कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट 2017 से 2020 तक ये 38% तक हुई है ग्रोथ, इसमें इसमें 8% हुई है, इसमें 10% हुई है यूएस के अंदर। तो भारत के अंदर तो भाई कहते हैं ना, वहम है लोगों को, वहम हो जाता है, बस लगे रहते हैं एक ही चीज़ के पीछे, ठीक है। तो ये था हमारा क्यों जरूरत है, क्यों जरूरी है, ये बात बोली गई। उसके बाद broadcasting infrastructure and the network development BIND scheme जिसको बोलते हैं, बाइंड स्कीम। क्या? Broadcasting infrastructure and the network development. तो ये हमारी बाइंड स्कीम है, ये लाई गई थी। Cabinet committee on the economic affair approve the broadcasting infrastructure and the network development scheme BIND, इसको अप्रूव कर दिया गया कैबिनेट कमेटी के द्वारा, ठीक है। तो है क्या चीज़ ये थोड़ा पढ़ लेते हैं। तो ये जो है हमारी broadcasting infrastructure network development scheme है, कैबिनेट का डिसीजन आया था 4 जनवरी 2023 को, ठीक है। कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया इसको और दे दिया कितना आउटले होगा इसका, दो हजार पाँच सौ उनतालीस पॉइंट सिक्स वन करोड़, इतना रुपए का आउटले आएगा इसका। Government reiterate its commitment to the development, modernisation and strengthening of the Doordarshan and the Akashvani. हमारा जो दूरदर्शन है जिसके ऊपर आप लोगों ने देखा होगा पहले दो ही, एक ही चैनल आता था दूरदर्शन, ठीक है, सब लोग उसी के ऊपर उसी को देखते थे, ठीक है। अच्छा, वहां पर न्यूज आती थी, अब कोई नहीं देखता। अच्छा, हमारी जो 26 जनवरी की जो परेड आती थी वो इसी पे आती है, अभी भी आती है, लेकिन लोग नए नए चैनल आ गए उसको देखना शुरू कर दिया है। तो हम क्या चाहते हैं, उसका मॉडर्नाइजेशन करना चाहते हैं दूरदर्शन का। आकाशवाणी कहते हैं ना, जो हमारे मोदी जी हैं वो बात करते हैं सबसे, किससे, आकाशवाणी से, प्रसार भारती से बात करते हैं। तो उनकी इंफ्रास्ट्रक्चर और सर्विसेज को हम मॉडर्न करना चाहते हैं, स्ट्रेंथन करना चाहते हैं, डेवलपमेंट करना चाहते हैं। इसी वजह से ये लेकर के आए हैं बाइंड स्कीम। ये क्या करेगी, फाइनेंशियली सपोर्ट करेगी प्रसार भारती को एक्सपेंशन करने के लिए, अपग्रेडेशन करने के लिए of its broadcasting infrastructure, content development and the civil work. तो सिविल वर्क जो है, कंटेंट डेवलपमेंट है, इन सबको क्या करेगी, अपग्रेड करने में हेल्प करेगी। तो ये मैंने बताई दिया इसका क्या फायदा है। ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, सेंटर सारा पैसा दे रही है, 2025 से 2026 तक ये चलेगी, ठीक है।
अच्छा, इसके बेनिफिट क्या होगा? अपग्रेड होगा इंफ्रास्ट्रक्चर, दूसरा डेवलपमेंट होगा हाई क्वालिटी कंटेंट का, ठीक है, तीसरा क्या होगा? Diversification of the content, content भी डाइवर्सिफाइड हो जाएगा। अच्छा, और इनहेंस होगा कवरेज, कवरेज इनहेंसमेंट हो जाएगी। अभी तक 66% लोगों तक जाता है, फिर 80% तक चला जाएगा, ठीक है, इतनी दूर तक फैलेगा ये। Free distribution of the over 8 lakh DD fish free dish to the people living in the remote area, tribal area में जो लोग रह रहे हैं, बॉर्डर एरिया के अंदर रह रहे हैं, उनको 8 लाख लोगों को डीडी फ्री डिश जो है वो डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन तो होगा ही होगा, ये तो होना ही है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट है परख। परख जो है हमारा क्या है, न्यूज़ क्या थी? National council for the education research and the training NCERT ने नोटिफाई किया है इंडिया को फर्स्ट नेशनल असेसमेंट रेगुलेटर। तो ये हमारा परख क्या है, असेसमेंट रेगुलेटर है, मतलब मूल्यांकन करेगा ये, ठीक है। तो PARAKH stand for the performance assessment review and analysis of the knowledge for the holistic development. तो भाई बच्चों का या फिर जो हमारे टीचर्स हैं उनका होलिस्टिक डेवलपमेंट करना चाहते हैं, समग्र विकास करना चाहते हैं, तो उस विकास के लिए प्रदर्शन, मूल्यांकन, समीक्षा और ज्ञान का विश्लेषण करेगा परख। परख मतलब परखना, ठीक है। To set up the assessment guidelines for the all boards to help remove disparity in the scores of the students enrolled with the different state board. तो देखो क्या होता है, हरियाणा बोर्ड के कुछ और मार्क्स आ रहे होते हैं, उनको कम वो दिया जाता है। अच्छा, जो सीबीएसई बोर्ड है, सेंट्रल बोर्ड है, उसको ज़्यादा मान्यता दी जाती है, आईसीएसई बोर्ड को अलग दी जाती है, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि अलग-अलग बोर्ड में जो बच्चे पढ़ रहे हैं, जो स्कोर मिल रहा है, उनमें डिस्पैरिटी क्यों है भाई, क्यों है भाई इतना, मतलब डिफरेंस क्यों है? सबको बराबर रखना जरूरी है, तो उसके लिए असेसमेंट गाइडलाइंस जो है वो दी गई है। तो PARAKH, PARAKH has also launch and part of the implementation of the national education policy 2020। तो हमारे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के बारे में हम एक लेक्चर करेंगे पूरा, ठीक है, पूरे अच्छे से पढ़ेंगे इसको, डेप्थ में पढ़ेंगे, ठीक है। तो उसके इंप्लीमेंटेशन का एक पार्ट है ये। It will work on the 3 major assessment area, 3 major assessment area होंगे इसके। पहले लार्ज स्केल असेसमेंट होगी, मतलब पूरे भारत के अंदर होगी, फिर उसके बाद स्कूल के अंदर होगी, फिर उसके बाद एग्जामिनेशन रिफॉर्म्स के बारे में बात की जाएगी। तो ये 3 मेजर एरिया देखे जाएँगे। फंक्शन क्या होंगे? PARAKH will also be responsible for the conducting large scale assessment including the national achievement survey. तो क्या कह रहे हैं, जो परख है ना, राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण सहित बड़े पैमाने पर आलंकन करने के लिए भी जिम्मेदार रहेगा। तो लार्ज स्केल असेसमेंट होगी भाई नेशनल अचीवमेंट सर्वे के साथ साथ। तो it will also guide the state achievement survey. तो भाई स्टेट का जो अचीवमेंट सर्वे है उसको भी गाइड करेगा, नेशनल वाले को भी करेगा, और मॉनिटर करेगा achievement of the learning outcome in the India. तो लर्निंग आउटकम क्या निकल के आ रही है वो चीजें इसके अंदर देखी जाएगी। नेक्स्ट है फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट डिस्ट्रिक्ट। तो भाई पूरी डिस्ट्रिक्ट को, कोलम डिस्ट्रिक्ट जो है ना केरला की, पूरी डिस्ट्रिक्ट को पता है कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, तो कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पूरी जानकारी इन लोगों को मिल गई है। तो न्यूज के अंदर क्या था, Kollam has been declared as the India's first constitution literate district. ठीक है, भारत का पहला संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया कोलम को। तो as part of the campaign around 16.3 lakh people जो है वो डिस्ट्रिक्ट के अंदर रहते हैं अबव द एज ऑफ 10, 10 साल से ऊपर के, सबको एजुकेशन दी गई है किसके बारे में, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। बढ़िया बात है, ठीक है, बढ़िया बात है, समझना भी जरूरी कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। तो it has been achieved through the citizen a constitution literacy campaign jointly launch by the Kollam district panchayat, district planning committee and the Kerala institute of the local administration. तो किस किस ने मिलकर किया है, जो वहाँ की जो सिटीजन लिटरेसी के लिए कैंपेन चलाया गया, किस किस के द्वारा, कोलम डिस्ट्रिक्ट पंचायत के द्वारा, डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी के द्वारा और Kerala institute of local administration के द्वारा, इन तीनों ने मिलकर के जो है इसको लॉन्च किया है। ठीक है, चलो नेक्स्ट है आइडियल ट्रेन प्रोफाइल। अब आइडियल ट्रेन प्रोफाइल के बारे में न्यूज में था, तो क्या था, Indian railway introduce the ideal train profile to maximise the seat occupancy. इन्होंने कहा कि भाई इतनी सीट जो है होनी चाहिए, ठीक है, हर एक ट्रेन के अंदर। तो आइडियल ट्रेन प्रोफाइल इन लोगों ने दी है कि हर एक कोच के अंदर इतनी क्या होनी चाहिए, पैसेंजर के लिए सीट होनी चाहिए और इतने लोगों को पैसेंजर, इतने पैसेंजर्स को सीट बुक, अ, जो है देनी चाहिए। तो ये जो ideal train profile is artificial intelligence module है, एआई के द्वारा बनाया गया है, जो ट्रैक करता है कि हाउ पैसेंजर बुकड टिकट, कि कैसे पैसेंजर टिकट को बुक करते हैं, विच, uh, ओरिजिन डेस्टिनेशन पेयर्स, कौन से ओरिजिनल डेस्टिनेशन के पास वो जाएँगे, मतलब, uh, दिल्ली से अगर वो कहाँ जा रहे हैं, केरला के अंदर जा रहे हैं, तो वो भी उसको पूरा रिकॉर्ड लिया जाएगा। Uh, where a hit और a flop at a particular time, तो क्या ये हिट है या फ्लॉप थे, तो ये चीज़ें उनको पूरा बताया जाएगा। ठीक है, क्या वो अच्छे से बुक कर पाए टिकट को, नहीं कर पाए, क्या रहा क्या नहीं रहा, ये सारी चीज़ें। तो डेवलप किया गया किसके द्वारा, centre for the railway, uh, information system के द्वारा। बेनिफिट क्या होगा, it will help zonal railway, railways to conduct a periodic review of the train quotas to address the changing demand mix on the account of the holidays, seasonality etcetera. तो कह रहे कि भाई देखो हॉलीडेज के टाइम पे, सीजन्स के टाइम पे लोग ज़्यादा इधर उधर जाते हैं, घूमने के लिए जाते हैं, तो वो सारी चीज़ें जो है ना बदलती मांग के बारे में ये बताएगा अच्छे से जोनल रेलवेज को। ठीक है, it is expected that the utility, uh, will also help to enhance comfort, uh, confirmed seat availability and the increase the occupancy of the train up to 5%। क्या कह रहे हैं कि भैया उम्मीद की जा रही है कि जो उपयोग, अ, उपयोगिता कंफर्म सीट है, उपलब्धता को बढ़ाने, मतलब कंफर्म सीट मिले सबको, ठीक है, वेटिंग के अंदर ना जाना पड़े, तो हम उसको बढ़ाना चाहते हैं। ठीक है, ऑक्यूपेंसी ऑफ द ट्रेन को भी बढ़ाना चाहते हैं 5% तक। ठीक, नेक्स्ट है हेनले पासपोर्ट रिपोर्ट 2023। अब ये भी न्यूज़ के अंदर था। इसमें क्या है भाई, देखो इसमें होता है हमें रैंक दिया जाता है। रैंक किसके हिसाब से कि कितनी कंट्रियाँ जो हैं, एक कंट्री के अंदर कितनी कंट्री से लोग बिना वीज़ा के ट्रैवल कर सकते हैं, और उसमें सबसे ऊपर कौन है, जापान है। तो जापान के अंदर कितने दो सौ सत्ताईस, दो सौ सत्ताईस गंतव्य हैं, ठीक है, 119 पासपोर्ट हैं। तो जापान एक सौ तिरानवे पासपोर्ट वीज़ा फ्री एक्सेस दे रहा है, तो टॉप के ऊपर है ये। 199 में से 193 को दे रहा है, 193 को दे रहा है। और भारत एटी फिफ्थ रैंक पे, मतलब हम लोग 85 कंट्रीज को क्या दे रहे हैं, वीज़ा फ्री ट्रैवल दे रहे हैं। तो ये प्रिपेयर किया जाता है लंदन बेस्ड हेनले पार्टनर्स के एंड पार्टनर्स के द्वारा। ये इंडेक्स गैदर करता है data from the International Air Transport Association से सारा सारा डाटा लेता है और इंटर एयरलाइन कोऑपरेशन ग्लोबली ये मैनेज करता है, ठीक है। तो 227 डेस्टिनेशन को कवर करता है, 119 पासपोर्ट्स को शामिल है इसके अंदर, और जापान टॉप के ऊपर है 193 स्कोर के साथ। It means Japan provide visa free और the arrival on the access to the 193 countries को ये वीजा फ्री एक्सेस दे रहा है, ठीक है। तो पहले पे जापान है, फिर सिंगापुर है, फिर जर्मनी है, फिर फिनलैंड और फिर उसके बाद क्या है, ऑस्ट्रिया है, ठीक है। भारत एटी फिफ्थ नंबर पे है, ठीक। Next new guidelines to regulate the promotion on the social media. भाई साहब सोशल मीडिया, सोशल मीडिया के बारे में अगर बात करें तो सोशल मीडिया एक बहुत इंपॉर्टेंट क्या है अब हमारे आ, मतलब हर चीज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। जो भी चीज़ें होती है सब कुछ सोशल मीडिया के ऊपर। कोई भी कैंपेन चलाना है सोशल मीडिया के ऊपर, कोई भी अगर मतलब अपनी फिल्म वगैरह का कोई स्टार को किसी को भी अगर उसका प्रमोशन करना है वो भी सोशल मीडिया के ऊपर। तो सोशल मीडिया को रेगुलेट करना बहुत ज़रूरी है, उसके प्रमोशन को रेगुलेट करने के लिए नए गाइडलाइंस आए हैं। तो न्यूज़ क्या थी, the central has release endorsement guidelines for the celebrities and the social media influencer. तो जो ये social so called social media influencer बन के घूम रहे हैं, ठीक है, और जो हमारे सेलिब्रिटीज़ हैं उनके लिए एंडोर्समेंट की गाइडलाइंस आई हैं। तो mandating the compulsory disclosure of the monetary और the material benefit of a product. तो ये लोग है ना जो दिखाते हैं ना, हम लोग ये प्रोडक्ट यूज़ करो, ये उसका वो एंडोर्समेंट करते हैं, तो कह रहे कि आपको ये डिस्क्लोज करना पड़ेगा, डालना पड़ेगा कि मैं मॉनेटरी पर्पस के लिए कर रही हूँ या खुद के लिए कर रही हूँ, और मटेरियल के क्या बेनिफिट हैं भाई, क्या प्रोडक्ट के बेनिफिट हुए हैं, अच्छा, और a brand they are promoting through the social media platform. तो पूरा डिटेल डालना पड़ेगा। ऐसे उठा करके पहले तो मन करता था उसको कर देते थे, इंडोर्स कर देते थे, नहीं अब डालना पड़ेगा कि हम मॉनेटरी पर्पस के लिए कर रहे हैं, पैसे के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो due to the increase use of the social media, क्यों जरूरत पड़ी भाई गाइडलाइंस की, क्योंकि यूज ज़्यादा हो रहा है सोशल मीडिया का for the promotion act, promotion, promotional activities that go beyond advertisement और द advertorials in the print और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। भाई पहले तो ठीक है प्रिंट होकर के आ जाता था अखबार पे, अब आप The Hindu देख लो, The Hindu के तीन चार पेज तो ऐसे होते हैं जिसके ऊपर इतना एडवर्टाइजमेंट होता है, इतना एडवर्टाइजमेंट होता है देश भर का, ठीक है। लेकिन अब कहाँ पहुँच गया सारा एडवर्टाइजमेंट, ये सारा सोशल मीडिया के थ्रू होने लग गया है। तो to ensure that the individuals do not mislead their audience when the endorsing the product और the services that they are compliance with the consumer protection act. कह रहे मिसलीड ना कर पाए, ठीक है। आप जैसे भोला भोले भाली जनता, हम जैसी, हम लोगों को क्या कर देते हैं, मिसलीड कर देते हैं। तो इसी वजह से जो है ना ये हमारे क्या है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर दिया गया है कि आपको ऐसा नहीं कर सकते हो, आप लोगों को बेवकूफ़ नहीं बना सकते हो। अच्छा, किस किस को, हु शुड डिस्क्लोज, कौन कौन डिस्क्लोज करेगा? पहले तो सेलिब्रिटीज, ठीक है, जो सेलिब्रिटीज हैं वो क्या करेगा, famous personalities including but not limited to the entertainment और the support industry who have the, uh, better affect the decisions of the unions of the audience। मतलब सिर्फ और सिर्फ ये नहीं है कि सेलिब्रिटीज कौन कौन आ गए, एक्टर एक्ट्रेस आ गए या स्पोर्ट्समैन आ गए, ठीक है, धोनी और ये सारे ना, अब कौन आएगा, चाहे वो है ना बड़े बड़े मिनिस्टर ही क्यों ना हो, ठीक है, सब, सब आएँगे इसके अंदर। इन्फ्लुएंसर, जो सो कॉल्ड इन्फ्लुएंसर बन के घूमे, घूमते रहते हैं, हम इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, है ना, उन लोगों के ऊपर भी ये रहेगा, ठीक है। उनको भी जो परचेजिंग डिसीजन जिनकी वजह से हमारा इन्फ्लुएंस होता है, लोग उनको देख करके वो चीज़ें खरीदते हैं, ठीक है। मैं एक बात बताऊँ, रियल लाइफ अलग होती है और रियल लाइफ अलग होती है। कभी मत सोचना कि रियल लाइफ और रियल लाइफ एक होती है, सबकी डिफरेंट होती है। कोई असली चीज़ नहीं दिखाएगा आप लोगों को, व्लॉग्स के अंदर भी सारी चीज़ें नहीं दिखाई जाती है, लेकिन तुम लोग बेवकूफ़ों की तरह देखते हो। वर्चुअल इन्फ्लुएंसर, अब वर्चुअल इन्फ्लुएंसर क्या होता है, जो मतलब बात कर रहा है, ठीक है, मतलब fictional computer generated person peoples और अवतार, जो अवतार वगैरह बनाए जाते हैं आजकल, ये नया नया ट्रेंड है अवतार बनाने का आपका। <laughs> अवतार वगैरह जो बना रहे हैं, रियलिस्टिक करैक्टरिस्टिक्स जो होते हैं, एनिमेशन वगैरह करते हैं, features and personalities of the humans, humans की पर्सनैलिटी को वो डिस्क्राइब करते हैं, and behave in a similar manner as the influencer. तो इन सब के ऊपर भी क्या होगा, ये रूल्स लागू होंगे। अच्छा, अब डिस्क्लोजर एंड टर्मिनोलॉजी क्या होती है? Disclosure must be prominently and clear, clear display होना चाहिए कि जो एडवर्टाइजमेंट है ये स्पॉन्सर्ड है या पेड प्रमोशन हम लोग कर रहे हैं, ये सारी चीजें आपको दिखानी पड़ेगी। आजकल आता भी है लिखा, ठीक है। मटेरियल बेनिफिट क्या होता है? Benefit and the initiative, incentives and the monetary और अदर कंपनसेशन, ट्रिप्स और द होटल स्टे। जैसे कि जो ये सो कॉल्ड इन्फ्लुएंसर जो है ना, जगह जगह जा करके रुकते हैं, इतना पैसा खुद कहीं नहीं लगाते, उनको मेक माई ट्रिप वगैरह ये इन सब चीज़ों से क्या मिलता है, इंडोर्समेंट मिलता है, तो वहाँ पर वो जाते हैं, रुकते हैं, ठीक है, तो उनको बेनिफिट और इंसेंटिव मिलता है। आप लोग जो है ना उनकी बातों में मत आना, वो तो फ्री में भी जाते हैं, फ्री में ही जाते हैं उनको तो। तो होटल स्टे के अंदर मीडिया बर्टर, मतलब मीडिया के अंदर कुछ भी बातें बोल रहे हैं, ठीक है, अच्छा कवरेज के लिए अवार्ड वगैरह, फ्री प्रोडक्ट्स विद और विदाउट द कंडीशन, प्रोडक्ट दिए जाते हैं उनको एडवर्टाइजमेंट करने के लिए, डिस्काउंट्स वगैरह मिलते हैं, गिफ्ट मिलते हैं, यानी फैमिली और द पर्सनल और the employment relationship comes under the material benefit. तो ये मटेरियल बेनिफिट के अंदर आता है। अब वॉयलेशन अगर करेगा तो उसको पेनल्टी लगेगी। अब पेनल्टी कितनी लगेगी? 10 लाख रुपए फाइन फॉर द ऑफेंडर एक बार करने पर, बार बार उल्लंघन करने पर 50 लाख। अब ये सो कॉल्ड इन्फ्लुएंसर है, देखते हैं कितना मानते हैं इस चीज को। नेक्स्ट भाई सोलहवीं फाइनेंस कमीशन आने वाली है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, काफी बार ये न्यूज के अंदर रहा है। तो सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन जो है ना, ये प्रोसेस जो है अभी आ, चल रही थी, ठीक है, जनवरी से स्टार्ट हो गई थी। तो ये तो हम लोगों ने पढ़ी ली, वैसे भी इसका मैं क्या दोबारा से पढ़ाऊँ, ठीक है। और अगर नहीं पढ़ा है तो इसके लिए एक अलग से मैंने शायद मेरे इस पे यूट्यूब चैनल पे एक अलग से भी इसके बारे में मैंने ले रखी है क्लास, अगर नहीं है तो मैं अलग से करवा दूंगी इसको, ठीक है। नेक्स्ट है SC direction on the road safety. भाई road safety is the must, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। रोड सेफ्टी को लेकर के तो बहुत जरूरी है। आज के टाइम पे भगवान को प्यारे ज़्यादा हो रहे हैं लोग, ठीक है, रोड एक्सीडेंट्स वगैरह बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, लोग चिकले जा रहे हैं। और इसी को लेकर के मैंने अभी मतलब रिसेंटली एक न्यूज़ के अंदर क्या चल रहा था, एक नया कानून आया है। कानून क्या आया है, जो ट्रक ड्राइवर होते हैं, हैवी जो ये चीज़ें चला रहे होते हैं, ये क्या करते हैं, मार के पीछे से किसी को भी व्हीकल को टकरा करके भाग जाते हैं निकल के। अब ये भाग नहीं सकते, अगर ये भागे इनके ऊपर 7 लाख जुर्माना सीधा सीधा, और ऊपर से 10 साल की जेल, है ना। तो दो दो काम हो गए, साथ में जेल, साथ में इनको क्या होगा, 7 लाख का जुर्माना देना पड़ेगा, 7 या 8 लाख का कुछ है। तो इसको लेकर के ये लोग बैठे हुए थे कि ना भाई ये गलत हो रहा है हमारे साथ, ठीक है। ये लोग है ना आ, मतलब उस पर स्ट्राइक कर रहे थे, ठीक है। तो वैसे है भी ठीक है, क्योंकि आजकल यही करते हैं, भाग जाते हैं, लेकिन लोग इसका गलत फ़ायदा भी उठाएंगे, ठीक है, लोग भी गलत फ़ायदा उठाएंगे पैसे लेने के चक्कर में, तो ये भी नहीं होना चाहिए, ये भी इसका भी ध्यान रखना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दिया रोड सेफ्टी को लेकर के। तो ये bench led by the chief justice of India D Y Chandrachud agreed that the urgent step need to taken to the enforce section 136 A of the motor vehicle act 1988। कह रहे कि बहुत जरूरी है अभी, ठीक है, इन्फोर्स करना पड़ेगा सेक्शन 136 ए को, किसके, मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के, अभी अर्जेंट स्टेप लेना ही पड़ेगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक आई ईरेंट ड्राइवर्स वगैरह क्या है, ये देखो, गलत ड्राइवर ड्राइविंग करने पर इलेक्ट्रॉनिक नजर रखने के लिए उन्नीस सौ उन्नीस में, दो हज़ार उन्नीस में मोटर वाहन अधिनियम के धारा 136 ए पेश की गई थी कि जो गलत ड्राइविंग करते हैं उसके लिए बनाई गई थी ये। In this respect Supreme Court directed its committee led by the justice A M Sapre, ठीक है, सापरे जो है उन्होंने, उनके नेतृत्व में एक कमेटी जो है ना वो लाई गई थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने उनको डायरेक्शन दिया कि आप road transport secretary and the frame, मतलब आप मिलो किससे, रोड ट्रांसपोर्ट सेक्रेटरी से, और फ्रेम करो स्टेट स्पेसिफिक गाइडलाइंस को। एक नए दिशा निर्देश जो है, राज्य विशिष्ट दिशा निर्देश तैयार करो और आप उनसे मिलो, ठीक है। In its reply centre state the centre ने कहा कि भाई हम लोगों ने पहले से रूल बना दिए हैं, ठीक है, हम लोगों ने पहले से रूल बना दिया, हम लोगों ने स्पीड कैमरा लगा दिया, हम लोगों ने सीसीटीवी कैमरे लगा दिए, स्पीड गन्स वगैरह सब कुछ लगा दिया है, मॉनिटरिंग के लिए भी लगा दिया है, सब काम कर दिया है। तो डाटा भाई देखो, तो एनसीआरबी का डाटा आया था, उन्होंने कहा था 1.5 लाख पीपल जो है वो मर जाते हैं, लोग मर जाते हैं रोड एक्सीडेंट में, 2021 में मरे थे, इतने लोग मरे थे, ठीक है। Nearly 90% of the death in the on the road, कह रहे हैं कि 90% जो है ना किस वजह से हुई, रोड एक्सीडेंट की वजह से हुई, क्योंकि स्पीडिंग ज़्यादा थी, ओवरटेक करने की वजह से और डेंजरस ड्राइविंग की वजह से, खतरनाक ड्राइविंग की वजह से, ओवरटेक करने की वजह से, या फिर मौत जो है तेज गति की वजह से हुई। तो according to the World Bank's data from the 2019, India rank first among the top 20 country for the road accident. <laughs> चलो कहीं तो फर्स्ट नंबर पे आया। एक तो हम लोग आ गए जनसंख्या के उसमें, दूसरा हम लोग आ गए टॉप में कहाँ पर, रोड एक्सीडेंट में। कह रहे कि इंडिया ने टॉप किया है 20 कंट्रियों में से टॉप में गया है हम, ठीक है, पहला है 2019 में वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई थी उसमें, ठीक है। World Bank report on the women mobility in the India, तो भारत के अंदर विमेन की मोबिलिटी के बारे में भी बात की गई थी for India. The fear of the sexual assault is another cause of the concern when they traverse public space after the dark. कह रहे रात को अंधेरे में जब सार्वजनिक स्थानों से जा रही होती हैं, भाई बहुत सारी लड़कियां हैं जो काम से आ रही होती हैं, ठीक है, लेट अगर उनको छोड़ा जाता तो क्या करें, तो उनको बहुत सारे सेक्सुअल असॉल्ट का भी सामना करना पड़ता है, तो ये बहुत बड़ा फियर है इनके लिए। तो चौरासी परसेंट की महिलाएं, महिला trips were estimated to by the public transport, तो चौरासी परसेंट महिलाएं हैं ना वो कहाँ से जाती हैं, वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जाती हैं। और more women tends to walk to the work place compare to the man, और ज़्यादा महिलाएं पैदल पैदल जाती हैं, भाई महिलाएं पैसा बचाती हैं <laughs> पैसा भी ज़्यादा बचाती हैं। और दूसरा उनको कहा जाता है रहने दे बहन, तू बड़ी हैवी ड्राइवर निकलेगी, है ना, गाड़ी वाड़ी ठोक देगी या फिर कुछ और कर देगी, तो वो क्या करती है पैदल चल के जाती हैं, ठीक है। अरे और बहुत कारण होते तो मजाक है, ठीक है, वैसे कह रही हूँ मजाक के तौर पे, लेकिन कह रहे चौरासी परसेंट महिलाएं ज़्यादातर क्या करती हैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाती हैं, और ज़्यादा महिलाएं जो है पैदल पैदल जाती हैं, ठीक है, आदमी नहीं जाते, आदमी अपना खुद का मतलब उनको चाहिए भाई या तो बुलेट चाहिए या फिर उनको चाहिए क्या चलने के लिए व्हीकल चाहिए, ऐसे नहीं जाते। क्या स्टेप लिया गया इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा 2021 के अंदर national road safety board rules जो थे रिक्वायर किए गए कि भाई आपको जो है ये रेगुलेशन करना पड़ेगा क्रैश इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, फोरेंसिक के लिए, ठीक है। एड्रेस ये जो इशू होते हैं फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन के या क्रैश इन्वेस्टिगेशन के, उनको उनके टेक्निकल वर्किंग ग्रुप के फॉर्मेशन करने के लिए बोला गया कि एक टेक्निकल वर्किंग ग्रुप जो बनाया जाएगा जो एड्रेस करेगा इन इश्यूज को, ठीक। फिर उसके बाद जो है एविडेंस बेस्ड प्रिवेंशन इंटरवेंशन करना चाहते हैं हम लोग, साक्ष्य होने चाहिए, ब्लैक स्पॉट्स वगैरह जो होते हैं, स्पॉट्स या फिर एक्सीडेंट प्रोन एरिया है, उनके ऊपर मार्क डाले जाएँगे कि यहाँ पर डेंजर है, आप थोड़ा आराम से चलाएँ, ठीक है। सुंदर कमेटी जो है ना उसने रिकमेंड किया कि इमीडिएट इंप्लीमेंटेशन होना चाहिए इन, इनकी द्वारा जो रिकमेंडेशन दी गई थी, पढ़ लेना, मस्ट रीड है, ठीक है, इनकी रिकमेंडेशन पढ़ना क्या क्या दी गई थी। तो इन्होंने कहा कि नीड है, बहुत ज़रूरत है इमीडिएट इंप्लीमेंटेशन की। एग्जाम्पल के तौर पे establishing a centralised national body for the road safety and the stabilising the decentralised responsibility at the district level. कह रहे कि नेशनल लेवल पर तो एक central national body for the for the road safety लानी चाहिए, दूसरी आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी लानी चाहिए, ठीक है। तो वेस्ट बंगाल ने लॉन्च किया है tool kit on the enabling gender responsive urban mobility and the public space in the India. तो भाई चार पिलर का अप्रोच है इसके अंदर, देखो क्या क्या अप्रोच है, मैं बताती हूँ आप लोगों को। पहले एक्सेस द ग्राउंड सिचुएशन, तो ग्राउंड सिचुएशन को एक्सेस करना, ठीक है। दूसरा क्या है, strengthening the planning and the policy. तो प्लानिंग एंड पॉलिसी को पहले तो ये देखना कि ग्राउंड सिचुएशन क्या है, एक्चुअल में सिचुएशन क्या है, करंट करंट सिचुएशन क्या है। फिर उसके बाद उसके हिसाब से प्लानिंग करना, पॉलिसी बनाना, ठीक है। फिर बिल्ड करना कैपेसिटी और द राइज अवेयरनेस, अवेयरनेस को राइज करना और कैपेसिटी को बिल्ड करना उसके हिसाब से, और इम्प्रूव करना इंफ्रास्ट्रक्चर और सर्विसेज को, ठीक है। अगर जरूरत पड़े तो बढ़िया डिजाइन और इंफ्रास्ट्रक्चर को आगे बढ़ाना। नेक्स्ट है judicial take on the same sex marriage. भाई ये बड़ा मुद्दा है, सेम सेक्स मैरिज का मुद्दा बहुत ज़्यादा जो है न्यूज़ के अंदर रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ट्रांसफ़र कर दिया टू इटसेल्फ, खुद को दे दिया जितने भी हाई कोर्ट के अंदर, कोई भी हाई कोर्ट है जहां जहां पेंडिंग पड़े हुए थे ऐसे जो क्या कहते हैं केसेस थे सेम सेक्स मैरिज को लेकर के रिकॉग्नाइजेशन के लिए, उन्होंने अपने पास ले सारे अपने आप ले लिए, अपने पास ले लिए, ठीक है। Under the Special Marriage Act 1954 and making the law gender neutral. और उन्होंने क्या कर दिया है, कानूनी मान्यता जो है उनको, कानून को लिंग तटस्थ बनाने की मांग करने वाले जो भी विभिन्न उच्च न्यायालयों में लंबित याचिकाओं को अपने पास स्थानांतरित उन्होंने कर लिया है, ठीक है। तो किसके अंडर डाल रखे थे, स्पेशल मैरिज एक्ट के अंदर। वो कह रहे थे भाई जो सेम सेक्स मैरिज है उसको भी आप क्या करो, उसको भी आप लीगल लीगल करो, ठीक है। तो bench is for of the petition, तो पिटिशन के लिए जो बेंच थे filed after the Navtej Johar case, एक नवतेज जौहर केस आया था जिसके अंदर डिक्रिमिनलाइज कर दिया था होमोसेक्सुअलिटी को। होमोसेक्सुअलिटी क्या होती है, लड़का लड़का पार्टनर होता है, लड़की लड़की पार्टनर होती है, ठीक है। तो ये हमारा जो अंडर सेक्शन 370 था, 377 ऑफ द आईपीसी, इसमें होमोसेक्सुअलिटी को पहले क्रिमिनलाइज घोषित किया गया था। तो समलैंगिकता को क्या कर दिया गया, अपराध से मुक्त कर दिया गया, ठीक है। और pending before the Delhi, Kerala and Gujarat high court. तो ये ये जो आया था केस, उसके बाद इन्होंने कह दिया अब इसको लीगल करो, मतलब वही चीज़ है, उंगली पकड़ाओ तो लोग यहाँ पर बैठने को तैयार हो गए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी वैसे भाई देखो सबका अपना अपना अधिकार है, सबका अपना अपना मेंटलिटी है, सबको अपने अपने मतलब चॉइस है, तो हम क्या कह सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। लेकिन these petitions argues that the non recognition of the same sex marriage amounted to decriminalisation, impact the dignity and self fulfilment of the L G B T Q couples. कह रहे हैं कि ये चीज़ गलत है, कह रहे कि भाई जो एल जी बी टी क्यू है ना उसको आप लोगों ने कपल्स को उसकी डिग्निटी भी तो है भाई, कुछ सेल्फ फुलफिलमेंट भी तो है, तो आप भेदभाव कर रहे हो इसको लेकर के, ठीक है। तो they are challenges the mandatory requirement to issues the public notice and the objection to the marriage contemplated under the same S M A, ठीक है, and the foreign marriage act exposing the same sex couple to the risk of the uh, ostracism, uh, persecution and the violence. तो कह रहे हैं कि जो विदेशी विवाह अधिनियम है और एस एम ए है उसके तहत विचार किए गए विवाह, विवाह के लिए सार्वजनिक सूचना और आपत्ति जारी करने की अनिवार्य आवश्यकता को भी चुनौती दी है। तो उन्होंने कहा भी फॉरेन मैरिज एक्ट जो डाला गया उसमें कह रहे सेम सेक्स मैरिज नहीं होगी, है ना। कह रहे कि एक क्या पता बाहर से आया है, क्या पता आ, इंडिया के लोग को, इंडिया का आदमी था कोई या और लड़की थी उसको बाहर का मिल गया कोई, ठीक है, मान लो आ, पाकिस्तान का कोई पार्टनर इसको पसंद आ गया, लड़की पसंद आ गई, लड़का पसंद आ गया, ठीक है, और ये हो सकता है ये सिर्फ और सिर्फ स्पाई हो करने के लिए आया हो, ठीक है, तो ये इस वजह से कह रहे जोखिम हो सकता है, ठीक है। तो जो समान लिंग वाले जोड़ों को बहिष्कार, उत्पीड़न और हिंसा के जोखिमों का उजागर करता है, कह रहे ये गलत है, हमारे साथ आप गलत कर रहे हो, हमें भी पूरा अधिकार है। अच्छा, दूसरी कंट्रियों में क्या किया गया है, यूएस के अंदर 2015 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉग्नाइज कर दिया गे मैरिज को, और उन्होंने कह दिया चलो भाई आराम से जो है fourteen amendment guarantee equal protection under the law इन्होंने दे दिया, चौदहवां जो अमेंडमेंट किया था और उनको बोल दिया गया चलो भाई कर लो तुम शादी कर लो, ठीक है। अच्छा, दूसरा the decision led to the nation wide legislation of the same sex marriage. दूसरा क्या ऑस्ट्रेलिया के अंदर, आयरलैंड के अंदर, स्विट्जरलैंड के अंदर भी इसको लेकर के जो है लॉ पास कर दिए गए, ठीक है। अच्छा, आयरलैंड और Switzerland to a popular vote vote by the majority led to the formal recognition L B L G B T Q, तो उसके अंदर भी एल जी बी टी क्यू के विवाह को औपचारिक मान्यता दे दी गई, ठीक है। और साउथ अफ्रीका के अंदर जो है ना पहली कंट्री जिसने सेम सेक्स मैरिज को लीगल किया 2006 के अंदर, ठीक है। उन्होंने कह दिया क्यों भाई, क्या हेटेरोसेक्सुअल और ओनली मैरिज थोड़े होती है, सभी होती है। ताइवान के अंदर पहला एशियन कंट्री है जिन्होंने सेम सेक्स मैरिज को रिकॉग्नाइज किया। Argentina become the first Latin America जिन्होंने सेम सेक्स मैरिज को नेशन वाइड जो है रिकॉग्नाइजेशन दे दिया। कनाडा के अंदर जो है, कनाडा के अंदर same sex couples in the Canada have enjoy the legal right benefit of the marriage since 1999, तो भाई बहुत पुराना चला आ रहा है, ठीक है, इनको तो पहले से ही कर दिया गया। अब Marital rights same sex couples do not enjoy in the India. Bharat के अंदर अगर सेम सेक्स मैरिज हो रही है, भाई क्यों भाई यहाँ पर सिर्फ आदमी आदमी क्यों खड़े किए गए हैं, औरतें भी खड़ी हो सकती थी, ठीक है, इक्वल इक्वालिटी होनी चाहिए। तो मैरिटल जो राइट है वो सेम सेक्स कपल को नहीं दी जाती है। कौन सी कौन सी देखो, पहला government pension and the medical benefit, ये नहीं दिया जाता। अगर एक पार्टनर जो है उसकी डेथ हो जाती है दूसरे पार्टनर को पेंशन नहीं दी जाती है, ठीक है, ना मेडिकल बेनिफिट दिए जाते हैं। दूसरा, claiming leave travel allowance for the partner, अगर अपने पार्टनर के साथ इसको है ना बाहर घूमने जाना है तो वो लीव है ना, लीव के अंदर उसने अगर ये लिख दिया कि मैं अपने पार्टनर के साथ बाहर घूमने जा रहा हूँ तो नहीं मिलेगी। तीसरा, राइट टू प्रॉपर्टी और इनहेरिटेंस, एक ब-, एक आदमी की या फिर एक बंदे की क्या है प्रॉपर्टी है, उसको फिर इनहेरिटेंस नहीं मिलेगी, वो प्रॉपर्टी उसकी चली जाएगी। जॉइंट अडॉप्शन, अडॉप्टेशन नहीं कर सकता, अडॉप्टेशन के लिए चाहिए एक आदमी एक औरत, ठीक है, दोनों अगर औरत औरत होंगी, दोनों अगर आदमी आदमी होंगे तो नहीं अडॉप्शन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। In case of the separation there is no provision for the sick maintenance by the, अब देखो अगर पत्नी ने डाइवोर्स मांग लिया तो पति क्या देता है, इसको मेंटेनेंस देनी पड़ती है, लेकिन अगर सेम सेक्स मैरिज है तो उसमें कोई भी इकोनॉमिकली वीकर पार्टनर को मेंटेनेंस नहीं मिलेगी। अच्छा, right to take emergency medical decision, भाई इमरजेंसी डिसीजन भी लेने का अधिकार नहीं है इसके अंदर, ठीक है। तो आज के इस पार्ट में हम इतना ही करेंगे, थोड़ा बहुत जो बच गए हैं वो हम नेक्स्ट पार्ट के अंदर कवर करेंगे, ठीक है। तो भाई लाइक किया करो, शेयर करो और भाई, अ, सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना अगर अच्छा लग रहा है तो, ज़-, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिले इसका बेनिफिट, ठीक है। आप लोगों को बेनिफिट मिल रहा है तो दूसरों को भी मिलना चाहिए, ठीक है। तो लाइक करो, शेयर करो और भाई सब्सक्राइब ज़रूर करना चैनल को। Thank you so much. आज के लिए इतना ही, हम क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं अब हम, ठीक है, बाय।